The sermon The Kinsman Redeemer was delivered by Brother William Marian Burnham on Sunday morning, October 2, 1960, at Burnham Tabernacle in Jefferson Village, Indiana, USA. ये सु समाचार हमारे भाई William Marian Burnham के द्वारा रविवार प्राते अक्टूबर 2, 1960 में Burnham Tabernacle, Jefferson Village, Indiana में प्रचारित किया गया. जिसका हिंदी शीर्षक छुडाने वाला निकट कुटूंभी और अंग्रेजी शीर्षक दिकिंस्में रडीमर है. धन्यवाद भाई नेविल, प्रभू आपको आशिश दे. आज प्राते प्रभू के भवन में वापिस फिर आना बहुत अच्छा है. मैं विश्वास करता हूँ कि एक बार ये कहा गया था, जब उन्होंने मुझसे कहा कि प्रभू के भवन को चले, तो मैं आनन्दित हुआ. चारली, खंबे के पीछे से बाहर आओ, और यहाँ आकर अपने लिए कुर्सी ले लो, यहाँ आजाओ. बेहन क्या वाँ पीछे कहीं कोई कुर्सी है? हम अंदर सठ सकते हैं. माईला, यहाँ पर थोड़ा सा इस्थान है. यहाँ आप ऊपर आजाओ. यहाँ चारली, यहाँ आकर बैंक के बराबर में बैठ जाओ, ताकि तुम्हें खड़ा ना होना पड़े. हर बार यह लड़का वहाँ केंटकी से आता है, और यहाँ आकर हर पराते खड़ा हो जाता है, और इसलिए इसे यहाँ ले लिया. यहाँ परस्थान है, यहाँ कुर्सी के अंतिमोर, किसी और के लिए, वहाँ पीछे एक महिला खड़ी है, वहाँ पीछे, यहाँ आजाएं, ठीक यहाँ बैठने का स्थान है, बहन वहाँ पास में, सीधे आगे आएं. और मैं समझता हूँ कि वहाँ कोई पही बैठने का स्थान ठीक यहाँ पर है, यहाँ पीछे, ठीक यहाँ बैठने का स्थान ठीक यहाँ पर है, यहाँ पीछे, ठीक यहाँ बैठने का स्थान ठीक यहाँ पर है, यहाँ पीछे, ठीक यहाँ बैठने का स्थान ठीक यहाँ एक यहाँ है ठीक यहाँ पर भी है आपकी सुविधा के लिए हाँ आप वहाँ एक ले सकते हैं अब आगे आएं अपने स्थानों को ले लें और वास्ताम में अच्छा नुबह करें हम आपको चाहते हैं कि आराम में हो जबकि हम प्रभु के वचन को लाने का प्रेशन कर रहे हैं और निश्य ही यहाँ होना बहुत भला है मैंने चारली को प्रचार मंच पर नहीं देखा क्या वहाँ पीछे है अरे उसे यहाँ लाओ ओ मैं पिछले कुछ दिनों से वहाँ चारली के साथ हूँ और मैं बिना उसके घर जाए नहीं जा सकता और खाना खाना इसलिए मैं उसे मंच पर ला रहा हूँ इस पर आता है और दीवार के पास खड़ा हो जाता है किसी को बैठने का स्थान देने के लिए इसलिए इस प्राता मैंने उसे देखा और उसे वहाँ पर खड़े हूँ देखा मैंने सोचा अब मैं उसे यहाँ लाओंगा भाई यह बहुत अच्छा है अब हम इस पर आता है भाई रसल कॉक्स के दोरा संदेश सुनेंगे नेली कहा है मैं यह उसके लिए बढ़िया बात है कहां हां यही मैं निश्चे ही बहुत से मित्रों को देख कर यहां आननदित हूँ पिछले रविवार को जम्मे गया सारे सब्ता मुझे बुरा लगा मेरे अच्छे मित्र यहां बैठे हुए हैं वहां दूर दक्षन से भाई वेस्ट और मैं श्रोत्रा गणों के मद्ध में गया था बाद में मैंने कहा मैं अमूक अमूक से मिलकर आननदित हुआ और अमूक अमूक से और मैंने वहां भाई वेस्ट के उपर से होते हुए देखा जब तक बहार ना निकलने लगे मैंने ध्यान नहीं दिया मैं सारे सब्ता सोचता रहा कि भाई वेस्ट सोचेंगे कि मैंने जान बूच कर उन्हें नहीं देखा परंतु वो मसीह है इसलिए वो इसे भली प्रकार से जानता है वो जानता है कि मैं एक सच्चा मित्र और मैं जानता हूं कि वो जानता है कि मैं ये नहीं करूंगा आज प्राते में आते हुए सोच रहा था कि जो लोग विभिनस्थानों से आए हैं उनसे मिलूं यहां आज प्राते फिर भाई वेस्थ यहां पर हैं और ओहियो से भाई और बहन किड यहां पर हैं और मेरे कुछ मैं जानता हूँ कि भाई इवान यहां पर हैं मैं कल मोटल पर उनसे मिलना चाहता था परंतो मेरा अनुमान है कि वे भाई फ्रेड और उनके साथ बाहर गए थे और प्रतेक रवीवार को मेकन जॉर्जिया से यहां आते हैं जब मैं बोलता हूँ मेकन जॉर्जिया से यहां से दूर है लगभग आठ सो मील या इस से अधिक मैं समझता हूँ वहां पर हर दिन में जब मैं बोलता हूँ अपने परिवार के साथ यात्रा करके आते हैं और यह इमानदारी है मैं सोच रहा था और यदि आपके पास इस प्रकार का मित्र है जो आपके साथ कंदे से कंदा मिला कर खड़ा होता है अब वे लोग जोर्जिया से और ओहियो से और रास्ट के विविन भागों से नहीं आते यहां छोटे से अराद नाले में मुझे सुनने वे यहां इसलिए आते हैं क्योंकि वे संदेश का विश्वास करते हैं वे यही विश्वास करते हैं वे इस संदेश का विश्वास कर रहे हैं और तब मुझे इस संदेश के प्रतीक कितना इमांदार और सच्छाइए तब परमेश्वर उनकी गलती के लिए मुझे उत्तरदाई ठहराने जा रहा है क्योंकि इसे सिखाने वाला मैं था समझे और मैं आपको बताता हूं ये निश्चे ही आपको गहराई से विचार आने देता है जब आप इस प्रकार सोचते हैं So I appreciate every one of you so fine to know that you drive those hundreds of miles through hazardous roads and all these super highways where accidents and things, your faith in God steers you through somehow, brings you here and takes you back. We're so glad to have friends of that type. I pray God's rich blessings upon you. इसलिए मैं आप में से प्रतेक की सरहाना करता हूँ. सोच कर बहुत अच्छा लगता है कि आप सेक्ड़ों मील, उबड़ खावड़ सडकों में गारी चलाते हुए और इन शानदार राजमारुगों पर जहां दुरुगटना और दूसरी बाते होती हैं. परमेश्वर में आपका विश्वास आपको जग जोड़ता है, आपको यहां लाता है और वापस ले जाता है. इस प्रकार के मित्रों के लिए हम आनदित हैं. मैं आप पर परमेश्वर की बहुत आइस से आशिशों के लिए प्राथना करता हूँ. अब पिछले दविवार मैंने कहा कि हम बोलने जा रहे हैं और फिर प्राथना पंक्ती को बुलाएंगे. मैं किसी प्रकार से इसे करना चाह रहा हूँ. ताकि अधिक सधिक लोगों के लिए प्राथना करने का मार्ग निकले. और यदि में पिछले रविवार के समान चलता हूँ, कोई मेरे लिए प्राथना कर रहा होगा. मैं यहां से लगबग दो बज़े चला और मैंने प्राथना पत्र नहीं दिये. प्राथना पत्र देना कठिन का रही है. मैं नहीं जानता कि आप इसे जानते हैं के नहीं. लोग आप से घ्रणा करते हैं. और उस दिन भाई, बैंक्वोड ने कहा, जब हम वहां केंट की में थे, कि वो स्वेच चाह से कार्ड बांटेगा यदी बिली नहीं आया. आप जानते हैं बिली मेरा अपना पत्र होने के नाते, क्यूं वे? मुझे कुछ पत्र मिले, कि उसने मुझे प्राथना पत्र की प्रतिग्या की थी, उसने मुझे नहीं दिया, छोटा चुआ. इसलिए वे उन सब को नहीं दे सकता और हम पंक्ती में बहुतों को नहीं ले सकते, समझे? उसे मेरी सुरुक्षा करनी होती है. और जब हम चले तो मेरी बहु ने कहा, बिल, कि आपको बिली को प्राथना पत्रों के साथ वापस आना होगा, या कहा, आप अधिक नहीं कर पाएंगे. और इसलिए, परंतु मैंने कहां पर गलती की, वो विचारों को परखना, तब कोई वापस आएगा, कहेगा, मैं भूल गया कि मा पराथना करवाना चाहती थी, आप जानते हैं, वे किसलिए वापस आते हैं, विचारों के परखने के लिए, आप समझे? इसलिए, परंतु मैं उन पर दोश नहीं लगाता, मैं भी यही करता, समझे? मैं भी करता, हम मनुष्य हैं, और हम सब जीना चाहते हैं, और जानना चाहते हैं कि क्या करें, हम ऐसे ही हैं, परंतु आप इन बातों के साथ उतनी ही दूर जा सकते हैं, आपका वर्दान, और तब आप लगवग धूल गये, जब यह कुछ बार घटित होता है. और इसलिए भाई बैंक्स इस परातना पत्र बांटने वाले थे, और बिली को रात में आना था, इसलिए मैंने सोचा, यह तो बड़ा भयानक होगा, कि एक भले आदरनी व्यक्ति को लेकर, जैसे भाई बुड्स हैं, प्रातना पत्र बांटना, लोगों की भीर उसके उपर जमा करना, मैं समझता हूं, बिली बुरा नहीं मानता, वो उन्हें अपने उपर जुकने देता है, वो चलने देता है, ठीक है, अब अगले सब्ता मुझे डलास में होना है, इस आने वाले शुकरवार की रातरी में, वोईस ओफ हीलिंग कन्वेंशन में, यदि यहां आज पास में लोग हैं, उस एक रातरी में वहां पर हूंगा, उनकी बेदेरे सभा में बोलने के लिए, और विशर जिस पर में बोलना चाहता हूं, वो अपरोच तु फेलोशिप है, यदि प्रभू ने चाहा, और तब आने वाले रविवार, जो अगला वाला रविवार है, यदि प्रभू ने चाहा, मैं निश्चित नहीं हूं, यदि प्रभू ने चाहा, मैं वापस आकर इस विशह पर बोलना चाहता हूं, जो कि मैं आज बोलने वा था, विंड इन दा विल्ड विंड, हवा में चकरवात, और आज रोगियों के लिए प्रातना करने वाला था, और ये बलकि एक तेज जड़की है, कलीसिया को उसके पापों के लिए, और ये कोई बहुत अच्छा बोलने का विशह नहीं, जबकि आप प्रातना पंक्ति को बुलाने जा रहे हैं, प्रातना के लिए लोगों का विश्वास बनाना और परमेश्वर पर, और विश्वास जमाना, इसलिए मैंने भाई नेविल से उद्गोशना करने के लिए कहा, कि इस प्रातना में किसी और विश्वास बनाऊंगा, लोगों का विश्वास परमेश्वर पर बनाऊंगा, दूसरा वचन लोगों को जड़की मारना, क्योंकि परमेश्वर की आग्याओं का पालन नहीं करते, इस और लोगों का विश्वास परमेश्वर पर बनाना, समझे इस प्रात है उस प्रातना के कमरे में या वहां रिकॉर्डिंग के कमरे में मेरा एक छोटा पुराना मित्र भाई किड असी कुछ असी वर्षी है यहां बैठा है आप में बहुत सों को इसमरन होगा जब उस प्राता में उसके पाद भागा वो लगब लगब एक वर्ष पहले अब इस पर बंद करता हूँ मर रहा था बहुत बीमार था डाक्टरों ने जीवित रहने के लिए एक सब्ता दिया था एक सब्ता नहीं वे सुबह तक जीवित नहीं रह सकेगा उसे यहां लाए लगब लगब तीन प्राता है बीतने के बाद और अब वो एक सो पांच के है या ऐसे ही कुछ उसने कुछ चणों पहले कहा वो एक सो बतीस से नीचे का है कहा एक ललके के समान अनुभाव करता है भाई किड मुझे आश्रे है यदे आप खड़े हो जाएं ताकि लोग जाएं जाएं कि ये बुड़ा परचार कौन है ये है वो हम प्रभू को धनेवाद दें एक मनुष्य जो कैंसर से मर रहा था उस दशा में एक प्यारी संगनी है मैं चाहता हूं कि वो भी खड़ी हो जाएं मैं बस बेहन किड आप यहां पर कैसी है अब वो देखिये कितनी जल्दी वो खड़ी हो सकती है मुझसे अच्छी परमेशर भाई और बहन को आशिश दे परमेशर की बहुत आशिश उन पर रहे धन्यवाद बहन उन्होंने कैंटी की के पहाडों में कोईले की खान के उंचे नीचे रस्तों में संगर्श किया दोड़े लताड़ा उपहास बने सताए गए जैसे भी हो सका जीवन बिताया जो कहीं पर मार्ग में मिला उसे ही पीसा और परमेशर के राज्जी के लिए जीवन बिताया असी वर्शों के हो गए अब भी सूसमा चार पचार कर रहे हैं अब वे जाने के लिए बहुत बूरे हो गए हैं इसलिए में परातना के कपड़ों पर परातना करके उन्हें भेज देता हूं और वे अस्पतालों से बस बाहर आ जाते हैं और इस परकार की बातें लोग भीतर आकर उन्हें ले ले लेते हैं ये वास्तम में हिर्दे में समा जाता है क्या नहीं ये आप उन से मिलने नहीं जा सकते तो उन्हें परातना करके कपड़ा भेज दें इस प्रकार से लोगों में विश्वास है, ये बहुत अच्छा है भाई रोजर्स भी आज यहीं कहीं है, भाई क्रीच के ससुर मेरे बहुत प्रीय मित्र, उनके घर वैसे ही जाता हूँ जैसे चारली और नेली के और वे वहाँ जो केंटिकी में हैं और वो वहाँ जाकर उनके साथ सारे समय शिकार खेला करता था और यहाँ अधिक समय नहीं हुआ, लगबग 13 महने पहले डाक्टर ने उसे खूला कैंसर और कहा ये गया मैंने सोचा मेरा मूलेवान पुराना मित्र अनुभवी पहले महाँ यूद का एक वास्तिविक बहद्र व्यक्ती उसका परिवार उसे मैंने येशु मसी के नाम में बबतिस्मा दिया बहुत वर्षों पहले उसके पापों की शमा के लिए ये जानते हुए कि तब वो मसी की देह में रखा गया और परमेश्वर से मिलने के लिए तैयार था मैंने सोचा मेरा मूलेवान भाई अब जाने वाला है उस दर्षन के बाद वो ठीक था या उस दर्षन के मेरे पास आने से पहले स्वरक के विशे में और तम में उसे मिलने गया और कमरे में मेग धनुश आया परमेश्वर ने चीजों को बदल दिया ये तेरा महने पहले की बात थी और वो आज भी यहां पर है खा रहा है उसने कुछ लिया कुछ सलफर की तरह की गोलियां ली उसे यहां गले में जलाया और वो प्रातना पंक्ती में आने जा रहा है मैं सोचता हूँ इस प्राते आया है और मैं जानता हूँ कि मैं घोशना करता हूँ जब बिली पहले ही दे चुका है या देने जा रहा है मालूम है कि वे प्रातना पत्र बाटने जा रहे हैं मैंने उसके दमाद को बताया मेरा चामित्र भाई क्रीच उसे लाने के लिए सोचा यदि मैं उसे चूक गया तो मैं उसे पकड़ूंगा और इन प्रातना के कमरों में रखूंगा यहां पर परंतु उसके पास प्रातना पत्र है मैंने कहा बस्ती मैं चाहता हूँ कि तुम वहां बाहर चले जाओ उसका नाम एवरिट है हम उसे बस्ती कहकर पकारते हैं चोटा करके और वो मेंने उसे बताया बाहर जा कर प्रातना पंक्ती में आजाओ बलकि जब अभी शेक हो तो मैं प्रातना करूं इसके लिए इसलिए मैं चाहता हूँ यदि मुझे मॉझे दुम हो कि मेरे लίए प्रातना होनी थी मैं चाहता हूँ कि कोई अभी शेक में हो जब वो मेरे लिए प्रातना कर रहे हूँ अब आईए इस प्राता है हम अपनी बाइबल में से रूत की पुस्तक खोलें मैं इसमें से कुछ वचन पढ़ने जा रहा हूँ रूत की पुस्तक में से अब इसके पहले कि इस विशेफ पर आएं यदी मैं इस प्राता में अपने मूल पाठ की घोशना करना चाहता हूँ जिसे निकट कुटमभी छुडाने वाला कहा गया है और मैं इसे चार विभिन दिश्टी कोणों से लेना चाहूंगा छुटकारे पर पिछले रविवार ये सोचते हुए कि कैसे मसी हमें छुडाने आया प्रचार कर रहा था और तब आज मैं इस पर बोलना चाहता हूँ छुडाने वाला क्या है वो कैसे छुडाने वाला बन गया और इसमन रखिये एक छुडाने वाला आपको पूर्टे छुडाता है जब वो आपको छुडाता है आपके पापों से आपकी बीमारी से हर चीज से जो गलत है वो छुडाने वाला है अब इसके पहले इसे लिए आईए हम अपने सिरों को जुकाएं और उससे प्रातना में बाते करें अब अपने जुके हुए सिरों के साथ मुझे अच्छा लगेगा कि कितने आज प्रातना में इसकी उपस्तिती में चाहते हैं कि उन्हें प्रातना में इसमरंड किया जाए अपने हाथों को उठाने के दौरा कहें परमेश और आप मेरे निवीदन को जानते हैं परमेश और आप में से प्रते को आशिश दे हमारे स्वर्गे पिता आज मैं बहुत आननदित हूं कि एक बड़ी उची सामर्थ है परमेश और को जानती है कि हम उसके पुतर मसी येशु के दौरा अपनी पहुच कर सकते हैं और जो हमने मांगा है उसका उत्तर पाते हैं जैसे कि बीती सभाओं में हम बड़ी आपने हैं परमेश और जानती हैं बोल रहे थे कि किस प्रकार से मनशे लोग भेडों और बक्रीयों की खाले ओड़कर मारे मारे फिरे और निराश रहे थे एक नगर की खोज में थे जिसका बनाने और रचने वाला परमेश्वर था यदि वे ये जानते कि वे कैसे कभी एक बार उस तक निकट पहुच कर सकते हैं यदि वे ढूंड सकते कि वे कहा था और अयूब पुराने प्राचीन ने कहा यदि मैं जा कर उसका दौर खटकटा सकता दूसरे प्रकार से यदि मैं ढूंड सकता कि वे कहा पर नेवास करता है तो मैं उसके साथ घर चला जाता और उससे आमने सामने बाते करता परन्तु मनुष्य के लिए ऐसा करने का कोई मार्ग ना था क्योंकि उसने पाप किया था और स्वेम को अलग कर लिया था और परमिश्वर से अपरिच्छत हो गया था परन्तु उस अमूलिय के दोरा जो आया और मार्ग को खोल दिया और हमारे पापों को शमा कर दिया और हमें परमिश्वर के सम्मुक ले आया परदेशियों के समान नहीं परन्तु जैसे बालक अपने पिता के पास आते हैं ये जानते हुए कि वो हमारे हर निवेदन को जो हम मांगते हैं हमें प्रदान करेगा केवल एक ही नियम रखा, यदी तू विश्वास करे, ये सहमती है. शेतान दावा करता है कि हम विश्वास नहीं करेंगे, और परमिश्वर कहता है हम विश्वास करेंगे, अब संगर्श जारी है, और हमें निर्णे लेना है, हमारा निर्णे जिदर भी हो, ये उसी प्रकार होगा, और बताया गया है, ये बहुत शांदा लिखा हुआ है, विश्वास करने वालों के लिए सारी बातें संभव हैं. और आज हम विश्वास कर रहे हैं, आ रहे हैं दिव्वे पक्षपाने के लिए, तेरे निकट आ रहे हैं, और तुछ से बिंती कर रहे हैं कि तु हमारे निवेदनों को सुनेगा, और हर हाथ जो उठा हुआ है, आप जानते हैं कि उनके हाथों के नीचे, उनके हिर्दें में क्या अर्थ था। क्योंकि ये लिखा हुआ है कि तु हमारी भावनाओं और मस्तिक्ष के विचारों को जानता है, और विचारों को परखता है, और परमिश्वर हम प्रास्ना करते हैं कि आप अपनी महानता के और अनुग्रे के अनुसार प्रतेक निवेदन का जिसका उलेख किया गया है, उत्तर देंगे। प्रभू आज हम मांगेंगे कि आप मेरी साहता करेंगे, जो बहुत ही आवशक्ता में है, शायद भक्त मंडली में ये जानते हुए यहां आपके सामने रखा है, जो कि प्रभू येश्व के लहु से खरीदा हुआ है, बड़ कि आवरू है, जो येजार ये।ल recent ली हैं में में ऑो हमेम ढ़के में बड़ रखा है। और बारीए क्फस्त्म tomorrow's कि लहां है। येख। नीन लीनियो कि देंगर रेवार। संभवते यहां पापी बैठे हुए हूँ जो पापों से बंधे हुए हैं यह उनके लिए कठिन और असंभव है उनके लिए कि वे ऐसे स्थान पर पहुंच कर मसी को स्विकार करें जब तक शेतान ने उन्हें अपनी सामर्थ में जकर रखा है परंतु यह जानते हुए कि लिखा है मेरे नाम से वे दुष्ट आत्माओं को निकाल देंगे और प्रभू आज हमें सामर्थ दे वचन के परचार में से होते हुए कि संदे के हर दुष्ट आत्मा को निकाल दें और अंद्विश्वास और भै लोगों के हिर्दे और मस्तिक्ष से कि वे जो घवराट के बंधन में हैं और संदे के मसी की बाहुं में ला सकें और ये भी लिखा हुआ है कि वे बीमारों पर अपने हाथ रखेंगे और वे चंगे हो जाएंगे यहां वे मसी ही हैं जो बीमारी की दुष्ट आत्माओं से बंधे हुए हैं प्रतेक बीमार और अपाहिज व्यक्ति को जो इस भवन में आज यहां है कि महान पवित्रा आत्मा को ही प्रतेक हिर्दे में एक आधिकार मिले और प्रतेक शरीर जो दिव्वे उपस्थिती में है अपने वचन के द्वारा हमसे बाते कर तेरा वचन सत्य है यह न जानते हुए कि क्या कहना है परंतु पवित्रा आत्मा के माल्क दर्शन पर प्रतिक्षा कर रहे हैं ताकि वो हमारा माल्क दर्शन कर सके और पूर सत्य में दिशान निर्देश कर सके प्रते लुए इसे प्रदान करें स्वेम के लिए मही मालें और अपने दास का अधिक्षा करें और तेरा वचन पहले ही अभिशिक्ष है जैसे कि आप प्रतेक हिर्दे को लेते हैं जैसी हमारी अवश्कता है आपको महिमा देते हैं परमेश्वर के पुत्र येसु मसी के नाम में हम ये मांगते हैं आमीन before reading I might save this little slogan that I like so well if you have rivers that you cannot cross you have mountains you cannot go through just remember God in heaven specializes and things others cannot do पढ़ने के पहले मैं ये छोटा सा नारा बोलना चाहता हूं जिसे मैं बहुत पसंद करता हूं यदि कोई नदी जिसे आप पार नहीं कर सकते और पहाड है जो आप पार नहीं कर सकते केवल सुर्ग के परमेश्वर को इसमरन करें जो विशेशक ये है उन बातों में जो दूसरे नहीं कर सकते I'm reading from the book of Ruth the first chapter night came to pass in the days when the judges rule there was a famine in the land and a certain man of Bethlehem Judea went to sojourn in the country of Moab he and his wife and his two sons मैं रूत की पुस्तक में से पढ़ रहा हूँ पहला ध्याए जिन दनों में नियाई लोग नियाए करते थे उन दनों में देश में आकाल पड़ा तब यहुदा के बैतलहम का एक पुरुष अपनी इस्तरी और दोन पुत्रों को संग लेकर मौाब के देश में पर्देशी होकर रहने के लिए चला उस पुरुष का नाम अली मिलिक और उसकी पत्नी का नाम नियूमी और उसके दो बेटों के नाम महलोन और किल्योन थे यह अपराती अर्थात यहुदा के बैतलहम के रहने वाले थे और मौाब देश में आकर वहां रहे और नाम नियूमा थाज़ुदा प्रदेशी और के लिएवगा और लुवज़, आपना मौाब के लिएवगां नाम नाम अपना रूप। और नियुमी का पती अली मिलक मर गया और नियुमी और उसके दो पुत्र रह गए और इन्होंने एक मौबनी बिहा ली एक इस तरी का नाम तो और और दूसरी का नाम रूत था फिर वे वहां कोई दस वर्श रहे मालन अचार्ग आएएएखद और और जसके बिचे और निए सब्का बखते हैं जब महलोन तर जीँ महलोन भाएएज जब महलोन और किल्यों दोनों मर गए तब नियोमी अपने दोनों पुत्रों और पती से रहित हो गई तब वो मुआब के देश में ये सुनकर कि यहोवा ने अपनी प्रजा के लोगों की सुधी लेकर उन्हें भोजन वस्तु दी है उस देश से अपनी दोनों बहुए समेत लोट जाने क चली तब वो अपनी दोनों बहुए समेत उस स्थान से जहां रहती थी निकली और वे यहुदा देश को लोट जाने का मार्ग लिया and Neoma said unto her two daughter-in-laws go return each to her mother's house and the Lord deal kindly with you as ye have dealt with the dead and with me and the Lord grant unto you that ye may find rest each of you in the house of her husband then she kissed them and they lifted up their voices and wept तब Naomi ने अपनी दोनों बहुए से कहा तुम अपने अपने मे के लोट जाओ और जैसे तुमने उनसे जो मर गए है और मुझसे भी पृती की है वेसे ही यहवा तुमारे उपर किरपा करे यहवा ऐसा करे कि तुम फिर पती करके उनके घरों में विश्राम पाओ तब उसने उनको चूमा और वे चिला चिला कर रोने लगी और उससे कहा निश्चे हम तेरे संग तेरे लोगों के पास चलेंगी नियोमी ने कहा हे मेरी बेटियो लौट जाओ तुम क्यों मेरे संग चलोगी क्या मेरी कोख में और पुत्र है जो तुमारे पती हों तुमा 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 तुम प्रफ्राइब लॉट कर चली जाओ, क्योंकि मैं पती करने को बूरी हूँ, और चाहे मैं कहती भी कि मुझे आशा है, और आज रात मेरे पती होता भी, और मेरे पुत्र भी होते, तो भी क्या तुम उनके सेयाने होने तक आशा लगाए ठहरी रहती, और उनके निमत पती करने को रुकी रहती, हे मेरी बेटियो, ऐसा ना हो, क्योंकि मेरा दुख तुमारे दुख से बहुत बढ़ कर है, देखो, यहवा का हाथ मेरे विरुद उठा है, तब वे फिर से उठी और और अरपा ने तो अपनी सास को चूमा, परंतु रूत उससे अलग ना हुई, तब उसने कहा, देख, तेरी जेठानी तो अपने लोगों और अपने देवताओं के पास लोट गई है, इसलिए तू अपनी जेठानी के पीछे लोट जा, तो अपने लोट जाए, तो अपने लोट जाए, तो अपने लोट बोली, तू मुझसे ये बिंती ना कर, कि मुझे त्याग वाच छोड़कर लोट जा, क्योंकि जिधर तू जाए, उधर मैं भी जाऊंगी, जहां तू टिके, वहां मैं भी टिकूंगी, तेरे लोग मेरे लोग होंगे, और तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर होगा, जहां तू मरेगी, वहां मैं भी मरूंगी, और वहीं मुझे मिर्टी दी जाएगी, यदी मिर्ट्यू छोड और किसी कारण में तुसे अलग हूँ तो यहवा मुझसे वैसा ही वरन उससे भी अधिक करे I want to title this little talk this morning as a teacher trying to bring a faith to you of redemption and what it is and how to receive it I want to title it the kinsman redeemer में आज प्रातर की छोटी वारता लाप का शीरशक जैसे की में इसे सिखाता हूँ आपके पास छुटकारे का विश्वास लाने का यतन करता हूँ और ये क्या है और इसे कैसे प्राप्त करें मैं इसका शीरशक देना चाहता हूँ छोड़ाने वाला निकट कुट्बी अब किसी का छुटकारा करना, उसे वापस लाना, कुछ जो खो गया हो, जैसे की बंदवाई में रखना, और आप जाकर उसे छोडाते हैं, ये दाम देकर छुडाया गया, तब ये आपकी व्यक्ति का संपत्ती है, अब जब आप इसे छुडा लेते हैं, परंतु इसराइल में छुडाने का नियम उसे निकट कुटूंबी होना चाहिए, ताकि संपत्ती को छुडाए, या कुछ जो खो गया हो, परूलर रूलर्स इसराल इस्रेल, जब आपकी जब आपकी शुडाने का अच्रेसाइल के शाशक के समय में रोता है, जो की नियाई थे यहोशू की मिर्टू के पश्चात सुन्दर चित्र को पाने के लिए पहला सेम्वेल उसके पहले पांच या छे अध्याय पढ़ें और आप इसकी वास्तिविक कहानी को पाएंगे परंतु हम इसमें से अपनी विशेवस्तु लेने के लिए इसमें च्छलांग लगाएंगे जो की कुछ समय पहले मैंने रूत की पुस्तक से आरम किया और तीन या चार सब्ताहों में इसमें से होकर निकला प्रकाशित वाक्य की पुस्तक से एक बार आरम किया और इसे पढ़ने में लगभग पूरा वर्ष लिया बस थोड़ा सा पवित्र वचन पूर्टे बाइबल में एक दूसरे से मेल खाता है ये सुन्दर है इसलिए हम जानते हैं कि बाइबल प्रेणा से ही है क्योंकि गणतिये और हर प्रकार से कोई दूसरा साहित्य नहीं लिखा गया जो कि स्वेम में कहीं भी विरोदाभास नहीं है ये पुस्तक अलग अलग लग लग बग चार हजार वर्शों में लिखी गई है बाइबल की पुस्तकें और वे कुछ के दौरा लिखी गई मैं भूल गया कि कितने लोगों ने इसे लिखा है मुझे इसमन नहीं है परन्तु मुझे खेद है मैं साथ कुछ कहना चाहता हूँ परन्तु मैं हो सकता है गलत हूँ चालिस वेक्तियों ने बाइबल को हजार वर्श के अंतरताल में लिखा कभी भी एक दूसरे को नहीं जाना या एक दूसरे को देखा या एक दूसरे को बहुत बार पढ़ा एक भी वचन दूसरे से विरोध नहीं करता ये प्रेणा से हुआ अब बहुत से लोग इस रूस की पुस्तक को देखते हैं जैसा कि वह कहते हैं ये बाइबल की प्रेम कहानी है बाइबल प्रेम कहानी है सारी बाइबल प्रेम कहानी है केवल ये प्रेम कहानी नहीं है परन्तु ये एक भर्षदकता है ये केवल एक भर्षदकता नहीं ये केवल एक प्रेम कहानी नहीं एक इतिहास एक भर्षदकता ये स्वेम परमेशवर है क्योंकि आदी में वचन था और वचन परमेशवर के साथ था और वचन परमेशवर था इसलिए परमेशवर वचन है छपाई में ये ते हो जाना चाहिए भई परमेश्वर छपाई पर यहवा पुस्तक में छपा हुआ है और यह कोई कल्पना की कहानी नहीं परंतु यह सब पूर्टे सत्य है इसका हर चरण आपके प्राणों से लगा हुआ है यह वहाँ पर है यह सत्य है और परमेश्वर अपने वचन का पक्ष लेता है और यह कहानी लिखी गई और सारे पुराने लेख जब वे पवित्र लोग बाइबल को अलग-अलग कर रहे थे जब वे इसे पुराने नियम में मिलाना चाह रहे थे रूत की पुस्तक को उन्होंने स्रेष्ट माना क्यों जदी ये केवल एक प्रेम कहानी है तो क्यों फिर पुराने संत लेखों को ने इसे पुरेणा से युक्त पुस्तक सुिकार किया क्योंकि इसमें एक छिपा हुआ प्रकाशन है आप इसके वास्तिविक अर्थ को पकड़ लेंगे ये आपको वास्ता में परमेश्वर के समीप लाएगा ना प्रेमा होस्तों इसमें प्रमेश्वर के समीप लाएगा इस प्राते में अपने पूरे प्राण से प्रातना करता हूँ कि परमेश्वर प्रते खिर्दे को पकड़ लेगा इतने मंत्र मुग्द जब तक कि वो समीप को प्रकट करेगा कि इस कहानी में वो क्या है वो आप के लिए क्या है उसे कैसे स्विकार करें और जब आप एक बार उसे देख लेते हैं तो ये इतना साधारण है तो आपको आश्चरे होगा कि ये कैसे आपके सिर्के उपर से निकल गया परन्तु ये केवल पवित्रा आत्मा के द्वारा ही प्रकट हो सकता है अब बहुत से बाइबल पढ़ते हैं खड़े होकर इसे पढ़ते हैं और एक पन्य को पढ़ते हैं आप इसे कभी भी नहीं समझेंगे क्योंकि ये पहलियों में है और येशु ने परमेशर को दन्यवाद दिया की इसको इस प्रकार बनाया है कहा कि तुने इसे ग्यानियों और समझदारों से इसे छिपा रखा और दो सीखेंगे उन बालकों पर प्रकट करेगा अब और रसे रहा हैं जैसे कि मैंने अक्सर कहा शुरी मती बर्णम पीछे बैठी है आज प्राते परंतु जब में विदेश में होता हूं तो वो मुझे पत्र लिखेगी वो लिखेगी प्री बिल आज रात्री में यहां पर बालकों के संग बैठी हूं मैं आपके विशे में सोच रही हूं और वो आगे बढ़ते हुए लिखती है कि वो क्या करने जा रही है परंतु मैं मैं उससे प्रेम करता हूं और मैं उसे भली भाती जानता हूं मैं पंक्तियों के बीच में पढ़ सकता हूं मैं ठीक ठीक जानता हूं कि वो क्या कह रही है देखा भले ही वो यहां पर लिखे या ना लिखे समझे क्योंकि मैं जानता हूँ कि वो क्या कह रही है ये क्यों है ये समीब का संबंद है हम एक हैं समझे और मेरा सभाव जानती है मैं उसका जानता हूँ वो बस बैठ कर मेरी और देख सकती है और मैं बता सकता हूँ कि वो क्या कहने जा रही है क्योंकि मैं उसे इतनी अच्छी तरह जानता हूँ और मेरे साथ भी यही कर सकती है अब ये क्या बात है एक दूसरे में विश्वास प्रेम बीते कल हम पलंग में थोड़ी देर तक लेटे रहे और बालकों को विद्याले नहीं जाना था और विबिन चीजों पर बाते कर रहे थे और कैसे गिरना क्या थी मैंने कहा घिरना का आरंब है इसलिए इसका अन्त होना है प्रेम का कोई आरंब नहीं है इसलिए इसका अन्त नहीं है घिरना बहुत समय के लिए प्रेम अन्त है गिरना का आरंब होता है और इसका अन्त होगा प्रेम कभी आरंब नहीं हुआ ये कभी समापत नहीं होगा समझे वो अन्त था अन्त होगा आर बहुत समय के लिए अन्त होगा और जब एक मनुष्य एक इस्त्री से प्रेम करता है और उससे विवा करता है क्योंकि वो सुन्दर है तो उसका अंत हो जाएगा परंतु जब एक मनुष्य एक इस्त्री को पाता है जिससे वो प्रेम करता है वो नहीं जानता कि क्यों परंतु उससे प्रेम करता है और वो एक वेक्ति को पाती है जिसे वो प्रेम करती है कोई मतलब नहीं कि वो कैसा दिखाई परता है वो उसे प्रेम करता है वो उससे प्रेम करती है तो वे महिमा में अनंत साथी है ये मिर्तिव ना कुछ और उन्हें कभी अलग कर सकता है क्यूकि वे अनंतता से हैं और वे समय अवदी में बाहर आए और वापस अनंता में चले जाएंगे अनंतता एक देह में आ गई जो की समय कहलाया तब फिर वापस अनंता में चले जाते हैं ये नस्थ नहीं हो सकता एक इस्त्री जो सुन्दर है उसकी सुन्दरता धूमिल हो जाएगी निश्चित है आप कुछ वर्षों को दें संभव है आज वो सड़क पर मटक रही हो कोई आदे कपड़े पहने हुए इस्त्री अधिक प्राणों को नरक में भेज रही है बजाए शराब खाने के जो देश में है परंत वो सड़क पर मटकेगी ये सोचते हुए कि वो कुछ है जैसे कि बाइबू ने कहा वे गर्दन लंबी करेंगे मटकना चाहते हैं जिसका अर्थ अंत के दिनों में जाते हुए मटकना पवित्र बचन को पूरा कर रहे हैं और ये नहीं जानते वो आंगन में भद्दे कपड़े पहने खड़ी है पुरुश उसे देख रहे हैं और नहीं जानते वो अपने पती के लिए या पुरुश मित्र के लिए सुयोग हो सकती है जितना हो सकती है परंतु नयाय के दिन सेंकडों पुरुशों से वेविचार करने के लिए उत्तर देगी उनके आत्माएं बाइबल कहती है और वे नहीं जानते नंगे अंधे और ये नहीं जानते देन ये भाग है कि ये नहीं जानते परंतु क्या आपको मालूम है कि वो सुडॉल चरीर जो परमेश्वन ने उस लड़की को दिया है अगले रवीबार को इस समय तक सड़ रहा हो वो उचा गेहुआ सुन्दर मनुष्य हो सकता है अगले रवीबार कूडे के धेर को छोड़ और कुछ ना हो ये नस्ठ हो जाता है परंतु भीतर से परमेश्वर प्रेम अनंत्ता के लिए जीवन इसलिए भीतर से ध्यान दें ध्यान से देखें अपनी दृष्टी उद्देश पर रखें अब ये कहानी कुछ इस प्रकार से आरंब होती है जैसे एक प्रेम करने योग्ये अच्छ इस्त्री उसका नाम नियोमी था नियोमी का अर्थ है मनोहर एली मिलेक उसका पती था जिसका अर्थ अराधना मनोहर अराधना उसका परिवार था उनके एक पुत्र था महलोन जिसका अर्थ बीमारी और किल्योन दूसरे का अर्थ थका उदास दुखी ये परिवार था और इस्राइल के देश में आकाल पड़ा और पहली गलती कभी कोई येहुदी करता है कि देश को छोड़ना परमेशन ने उन्हें वो देश दिया है जब अबरहाम को वो देश दिया गया तब परमेशन ने उससे कहा कि इस देश को ना छोड़ना जब वो गरार में गया तो उसने ये गलती की और परिशानी में फस गया एक येहुदी को कभी भी फिलिस्तीन नहीं छोड़ना है वो उसको दिया गया इस्थान है और उन्हें समझ संसार में निकाल दिया गया था और अब वे फिर वापिस जा रहे हैं ओ आज पराते हमारे पास बहुत संदर कहानी हैं वे वापिस जा रहे हैं नियोमी अकाल के कारण बाहर चली गई नियोमी और अलिमलेक और वे मौाब को चले गए अब वापिस कहानी पर जैसे कि आप सुनते हैं आप ये समझने की योग्य होंगे कि ये क्या है अब मौाब, मौाबी अवैद बालक से निकले हैं जो की लूत की पुत्री थी परमेश्वर के अनुगरे के दौरा जब वे सादों की आग से बच गएं तब पुत्रियों ने पिता को शरा पिलाई और उसके संग एक पत्री के समान रहीं उन्हें एक बालक उत्पन हुआ और उन्हें से एक स्रोत हुआ और मौाब के देश को अस्तित्व में लाया कहलाने वाला मसी हुए परन्तु पेगान वाद में मिल गए और देखें परतिग्य का देश छोड़ दिया कोई मतलब नहीं ये कितना बुरा था दूसरे देश में परदेशी हुए मुसीबत लाए and any time that a believer gets off of his God's given ground many times in politics, this election coming up and so forth, a good man can be a good man and he'll wander off of those grounds like a certain minister I know run to be mayor of a city and when he did got off of his ministerial ground and Satan overtook him and in any time, a believer gets away from a state of the state of the state and many times, a believer gets away from a state of the state of the state of the state and this is the result of a good man can be a good man and he'll leave these states and I know that a man will run to be a city of the state of the state of the state of the state of those grounds. Well, I'll just go down tonight, sit with the boys in a poor room alive, I'll do no harm, I'll just take one little drink, you're off your grounds! Come back! You're only setting your course for trouble! Oh, all the rest of the girls smoke, I'll just try one, you're off your grounds! Don't do that, stay in the homeland! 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 Oh, everybody over here, they call me old fogey, they call me old fascist! Amen! Amen! That's your place, stay in crime! Neoma, because of the famine, wandered out from the lands and went into Moab, finding bread, she didn't have to do that, because the rest of them stayed in Judea, Bethlehem, Bethlehem means the Bethlehouse of God, the house of praises, and they stayed there! Naomi, Aakal ke karan, us desh se nikal kar, roti ki khhoj mein, Moab ko chali gai! Usse ye nahi karna chahiye! Kyunki weh baqi yehuda, Bethlehem meh hi tikhe rahe! Bethlehem ka arth, Bethel, Parmishwar ka ghar, Mahima ka ghar, aur weh wahan tikhe rahe! And she wandered away with her husband and her two sons married, mavanite girl! But if God has ordained something to be done, it'll happen anyhow! That's the reason I certainly believe in predestination! Amen! God's foreknowledge is the same! Then we find, over there, death struck the family and they started back! Kill the boy, God died, both boys died and the father died! And Ruth started back, Orpah and Naomi! Now, I want to liken this morning, Naomi, the elder lady, to the Orthodox Church, the Jewish Orthodox Church. Ruth, the Movanite, a Gentile, being the Christian Church, the new Church. Now, I want to approach it from four different phases. Ruth, I got it wrote here, Ruth deciding, making her decision, Ruth serving, Ruth resting, Ruth rewarded. As we come back, As we come back, I want to reach the new place. Ruth, I have written here, Ruth is taking her, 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 Ruth is making her decision, Ruth is serving, Ruth is resting, Ruth is resting. रूट निर्णे ले रही है, रूट ने जब अपना निर्णे ले लिया, तब वो सेवा कर रही है, तब रूट विश्राम कर रही है, तब रूट पुरुस्कृत होती है अब वहाँ पीछे मार्क पर समय आता है, जैसे कि वो कलीसिया का प्रतीक है, या मसीही, जैसे कि प्रतीक वेक्ती समस्त मसीह रास्ट का प्रतिनधित्व करता है क्या आप ये जानते हैं, आप अपने वेवार में जिस प्रकार आप वेवार करते हैं, और जो आप करते हैं, आप मसीह की समपूर देह का प्रतिनधित्व करते हैं आप कहते हैं, परंतु मैं तो एक साधन सदत से हूँ, इसका कोई मतलब नहीं, जब आप मसीही नाम लेते हैं, तो आप मसीह और उसकी कलीशिया का प्रतिनधित्व करते हैं, आपको उसी प्रकार जीवन वेथित करना चाहिए, आपको एक सज्जन पुर्श और महिलाओं के समान जीवन वेथित करना चाहिए, संसार के कारियों को कभी ना करें, क्योंकि सर्ग और पिर्थ्वी की समस्त दृष्टी आप पर लगी हुई है, कि एक चीज का प्रतिनधित्व करें, कोई मतलब नहीं कि आप कितने निर्वल हैं, आप कितने छोटे हैं, अपने मुख को सीधा रखें, क्योंकि आप एक मसीही हैं. अब रूत एक पागान थी, मूर्तों की उपास ना की थी, और ऐसे और उर्पा भी, और वे अपने मार्क पर थे, अपनी सास के साथ वापस आ रहीं थी. क्योंकि उसने सुना था कि यहूदियों के बैतलहें पर से परमेशन ने वो संकट हटा दिया, और लोगों के पास रोटी थी. वो वहाँ दस वर्षों से थी, ऐसे ही एरिशीमा कहता है, लगभग दस वर्ष, इतिहास कार. और दुखी वापस आ रही है, और उसका पती मर गया, उसके बालक मर गए, अपनी दो बहुँं के साथ, तब उसने घूम कर उन पर दृष्टी डाली और कहा, तुम क्यूं मेरे साथ जाओ, तुम कुछ नहीं कर सकती, केवल परिशानी होगी, कहा मुझे दुख है कि परमेश्वर का हाथ मेरे विरुद उठा है. इस्राइल ने ये कितनी बार सोचा, कि ना जानते हुए, कि ये सब परमेश्वर की योजना थी, किस परकार से वो वीपिंग वाल, याने दुख वाली दीवार पर अब भी येरुशलम के जरा सी बाहर है? मंदर के पुराने पत्थरों को बटोर कर और एक दीवार बनाई, और उन्होंने आस्वों से रो रो कर उसे घिसकर चिकना कर दिया, यहुदी हातों से रोते और यहोवा से बिंती कर रहे हैं, यहोवा वे ये अनुभाव नहीं करते कि उनका समय इतना निकट है, रोने वाली दीवारें ये पत्थर वाचा के संदू के घर में थे, दाउद राजा ने इन पत्थरों पर अपनी द्रिश्टी डाली थी, ओ यहोवा तू कहा है, नहीं जानते कि जल्द ही उसका राजा वापस आएगा, उसका छोड़ाने वाला उन्हें थोड़े समय के लिए बाहर निकलना था, नियूमी को आश्रे हुआ, क्यों प्रबु का हाथ मेरे विरुद निर्दई हुआ है, मेरी बहु परमेश्वर ने मुझे बाहर निकाला, मैं निकाली हुई हूँ, मैंने ही जानती कि मैंने कभी क्या कर दिया, परंतु मैं बाहर निकाली हुई हूँ, समझे, परमेश्वर अपनी योजना पर कार्य कर रहा था, क्योंकि सारी बाते परमेश्वर से प्रेम रखने वालों के लिए भला यूत्पन करती है, कोई मतलम नहीं कि वो क्या है, उसने कहा, तुम अपनी माओं के घर वापिस चली जाओ, और अपनी माताओं के घर में विश्राम पाओ, तुम्हारे पती मर गए हैं, और तुम युवा और सुन्दर महिलाओं हो, वापिस चली जाओ, वापिस जाओ, जहां से तुम आई हो, वहाँ विश्राम पाओ, परमेश्वर तुम पर अनुगरे करे, क्योंकि तुमने मरेवों के प्रती कृपा की है, और जब से तुम्हारे पतियों की मिलती हुई है, तुमने सुयोग ये जीवन बिताया है, और तुम मेरे प्रती किरपालू रही हो, एक बुड़ी विद्वा पती से रहित, और तुम मेरे साथ बनी रही, वापिस चली जाओ, और परमिशर तुम्हारे घरों में तुम्हें विश्राम दे, वे रोपड़ी, उसने कहा, मैं बुड़ी हूँ, मेरे पास और बालक नहीं हो सकते, परन्तु यदि मेरे पास पती होता, और बालक होता, तो उससे क्या भुला होता, तुम उस बालक की कभी भी परतिक्शा ना करती, उन दुनों में ये वास्ते में नियम था, कि यदि भाई मर गया, या और उसका दूसरा भाई, एह विवाहित होने पर, उसे उसकी पत्नी को लेना होता था, कि अपने मरे वे भाई के नाम को उठाए, परन्तु वो, तुम उन बालकों के लिए परतिक्शा ना करोगी, इसलिए वापे जाकर, अपने अपने पतियों के घर में विश्राम पाओ, अपनी मा के पास वापिस चली जाओ, और ओर्पा एक गुन गुनी कलीशिया का प्रतिक है, जो कभी आरंब हुआ, एक कलीशिया का प्रतिक जो पूरी रिती से नहीं जाएगी, उसने कहा, सुनने में अच्छा लगता है, इसलिए उसने अपनी सास को चूमा, और फिर वापिस चली गई, ये एक गुन गुने विश्वासी का प्रतिक है, जो येश्व का मसी होने का विश्वास करेगा, और फिर घूम कर उन्ही बातों में चली जाएगी, जहां से वो आई थी, वो मनिश्वे जो प्रभू के थोड़े लोगों के संग मार्ग में साजी होगा, फिर घूम कर वापिस चला जाएगा, जैसे कुटा अपनी उल्टी पर और सूर नी अपनी कीचड में जैसा की बाइबल ने कहा, अब वो अपने देवताओं के पास वापिस चली गई, बहुत सी बार हम अपने आरम के देवताओं के पास वापिस चले जाते हैं, संभव है, हमारे पास गलत बातों की लाल सा भरी दृष्टी हो, हम वापिस फिर से विलास्ता में चले जाएंगे, हो सकता है हमारे पीने की मूरते हो, धूमर पान की मूरतियां, जूट बोलने की मूरतियां, चोरी की मूरतियां, सप्रकार की मूरतियां, और तब दिखावा किया और बबतिसमा ले लिया, और फिर घूम गए, क्या ही दुख की बात है, इसमन रखिये, उसका नाम उसमें फिर ना आया, उसके निर्णे के कारण वो निकाली गई गुनगुनी कलीसिया गुनगुने विश्वासी जैसे की प्रतेक विश्वासी कलीसिया का प्रतिन निधित्व करता है प्रतेक अमरीकन अमरीका का प्रतिन निधित्व करता है प्रतेक जर्मनी, जर्मन का प्रतिनिधत्व करता है प्रतेक मसीह, मसी का प्रतिनिधत्व करता है Yeah, she turned her back to go back into the things she come out of how that man even preacher sometimes will take the way of the Lord and when you speak to him about the baptism of the Holy Spirit nonsense turn away from it that's Orapa Tell them about the name of Jesus Christ that there's not another name under heaven given among man whereby you must be saved Whatever you do, you wouldn't need to do it all in the name of Jesus Christ If there's not another name under heaven whereby you must be saved Then Peter said on the day of Pentecost, if you want to be saved, repent and be baptized in the name of Jesus Christ or the remission of your sins That's how they're remitted And a man because of popularity, he can't hold the Bible on it But because of popularity, we'll kiss the church, kiss the message, kiss the message, kiss Christ goodbye, go back to where he's hollowed out of Orapa, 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 Luquan, excommunicated और एक मनुष्य लोग प्रियता के कारण वो बाइबल को इस पर पकड़े नहीं रह सकता परन्तु लोग प्रियता के कारण कलीशिया को चूमेगा, संदेश को चूमेगा, मसी को चूमेगा, अच्छा अलविदा वही वापिस चला जाता है जहां से निकल कर पवित्र हुआ था, और पा गुन-गुनी बाहर निकाली हुई परन्तु ओ, कैसे मेरे छोटी रूट को पसंद करता हूँ उसे एक निर्णे लेना था, मुझे एक निर्णे लेना है, आपको एक निर्णे लेना है आप किसी भी एक परका़ का निर्णे लिए बिना आज परातर, इस दरवाजे से बाहर नहीं जाएंगे आज आप इस कमरे को नहीं छोडेंगे या तो पहले से अच्छे पुरुशिया इस्त्री हुए बिना या एक बेकार पुरुशिया इस्त्री इसे एस्विकार करके आप बेकार हो जाएंगे इसे पाने के लिए अगनी बार और कठोर हो जाएंगे या आप और भले बन कर बाहर जाएंगे उसके जीवन में ये प्रदर्शन का समय आ गया, ये प्रदर्शन प्रतेक के जीवन में आता है, और रूथ को निर्ड़ने लेना था, इसलिए बाइबल ने कहा, कि उसकी सास ने उसे बताया, अपने देताओं के पास वापस चली जा, जैसे तेरी बेहन ने किया, गुन-गुनी के समान, वापस चली जा, क्यों नहीं तू वापस चली जाती? सुसमाचार प्रचारक, यदि आप आगे आगे बढ़ना चाहते हैं, वास्तिविक सचे प्रचारक, तो वो इसे लोगों के वर्क के सामने रखेगा, आप अपना निर्ने ले, आप अपने पैरों पर खड़े हूं। लुक्वार्म, विशी-वशी, इन और वोगों से बढ़ना, ये नहीं कहेगा, परन्तु परमेश्वर का एक वास्तिविक दास, आपकी गोज में डाल देगा, अपना निर्ने ले, रूत ने कहा, जहां तू जाएगी, मैं जाओंगी, तेरे लोग मेरे लोग होंगे, तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर होगा, जहां तू रहेगी, मैं रहूंगी, जहां तू मरेगी, मैं मरूंगी, जहां तू गड़ेगी, वही मैं गड़ूंगी, ये एक वास्तिविक दिर्ने है, प्रभू, मैं तुझे अपने बचाने वाले के समान लूँगा, यदि बाइबल कहती है, प्राश्चित करो बप्तिस्मा लो, और येशु मसी के नाम का, ये मैं करूंगा, ये बाइबल ले कहा, कि मुझे पवित्रा आत्मा प्राप्त करना चाहिए, तो मैं वही करूंगा, ये बाइबल मुझे बताती है कि येशु मसी कल आज और सरवदा एक सा है, मैं इसका विश्वास करूंगा, मैं बाइबल और परमेश्वर को लूंगा, क्यूंकि जो उसने लिखा और जो वो है, कोई मतलब नहीं, किसी ने क्या कहा है, यहां ये सची रूत है, उसने अपना निर्ने लिया, उसे या तो पीछे लोटना है, या आगे जाना है, इस पराता है हम उसी सिती में खड़े हैं, पीछे जाएं या आगे जाएं, कभी भी वापस न जाएं, आएए, आगे बढ़ें, उस प्रतिग्या के देश में वे गए, अपरिछ लोगों के देश में, अब रूत एक विश्वासी का प्रतिख है, क्या, विश्वासी क्या है? जब वो वेक्ती, पुरुष या महिला संसार से बाहर निकल कर आता है, वो मसीही विश्वासी के मद्ध में आता है, इस तरियां जो धूमरपान, पीना और टोलियों में ताश खेलती थी, और आदी आदी और सब प्रकार की सुन्दर देखने वाली चीजें, और एक प्रकार की पंखों से मसली हुई चुडिया, परंतु अब वो बदल गई है, उसने परमेशर के साथ जाने का निर्ने ले लिया है, अब वो उन लोगों में आगई है, जो इस प्रकार की बातों में विश्वास नहीं करते, वो एपरिचित है, उसे एक परदेशी के समान चलना है, वो उनके वेवार नहीं जानती, वे सब उसके लिए अपरिचित हैं वो नहीं जानती कि क्या करना है यही रूत को करना है यही आप को करना है यही मुझे करना है जब मैंने मसी को सुखार किया मुझे मेरे घर से निकाल दिया गया जब मैंने मसी को सुखार किया मेरे लड़के मित्रों ने महिला मित्रों ने सब ने मुझे छोड़ दिया पुराने लोगों के जुंड में चली गई जिनके पास परवित्रा आत्मा था और परमेश्वर पर विश्वास किया, उसकी सेवा की यहां कलीशिया में जो लड़किया है यह उन लड़कियों से भिन हैं जिनके साथ मैं रहा करती थी यह भिन दिखाई पड़ती हैं, वे वेवार भिन करती हैं, वे अपरिचित हैं, और मैं उनसे भैबीत थी, वे भिन लोग थे यही रूट को करना था, उसे अपनों में से निकल कर दूसरे लोगों में आना था वो मत परिवर्टत थी, उसने एक निर्ने लिया और आप एक निर्ने लेते हैं आपको अपनी ही पसंद लेनी हैं, आप संसार की चीजों में वापे चल जाना चाहते हैं, या परमेश्वर के साथ जाना चाहते हैं, क्या आप संसार के समान वेवार करना चाहते हैं और उन बाकी लोगों के समान, तो फिर मसी को चूमें, विदा कहें और वापस जाएं, परंतो यदि आप प्रभु के थोड़े से ठुकराएं लोगों के साथ अपना मार्ग लेना चाहते हैं, तो परमेश्वर का ना बदलने वाला हाथ पकड़ लें, चाहे संसार जो भी कहता रहे, आप वही पकड़ रहें, परमेश्वर ने ऐसा कहा है, ये सत्य है, मैं इसका विश्वास करता हूं, यदिपी मैं इसे अपने जीवन में प्रगट नहीं कर सकता, परमेश्वर ने ऐसा कहा है, मैं इसका विश्वास करता हूं, मैं इसे वही से पकड़े हूं, उसने नियोमी के साथ यही किया, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी, मैं वहीं जाओंगी, जहां तू जाओंगी, तेरे लोग मेरे लोग होंगे, जिस प्रकार वेवेवार करते हैं, उसी प्रकार मैं करूंगी, मैं यही करूंगी, जो वे खाते हैं, वो मैं खाओंगी, जहां तू गड़ेगी मैं गड़ूंगी यदि मैं कभी ऐसा ना करूं तो प्रबु मुझ पर इससे बढ़कर करे ये सच्चा साफ निर्णे है परमेश्वर कलीशिया से सच्चा साफ निर्णे चाहता है अच्छा प्रबु यदि आप मुझे आशिशित करेंगे और मेरे लिए ये करेंगे मैं ये वो करूंगा ये कोई निर्णे नहीं है परमेश्वर मैं ये चिंता नहीं करता कि तू मेरे साथ क्या करेगा जो भी है मैं जाओंगा यदी मैं मर जाओं ठीक है मरूं या जी बित रहूं जो भी है जदी वो मुझे पर हसे मेरा उपहास नहीं पड़ता जो है मैं जाओंगा कि अर्पा वापस चली गई ये सचा साफ निर्णे है, जैसे रिपकाने किया इसके पहले कि वो इजाक को देखती उसके माता पिता ने कहा, लड़की ही उत्तर दे, लड़की समझदार है, उसे उत्तर देने दो, उसने कहा मैं जाओंगी साफ सुत्रा निर्णे तुरंत लिया गया वो उसके साथ बनी रही यही रूत ने किया और पाव वापिस चली गई वे यातरा पर निकल गई रूत अपने हिर्दे में ना जानती थी कि वो कहा जा रही है परन्तु एक कलीशिया का प्रतीक हम अबरहाम के समान पर्देशी हैं अपरिचित देश में तीर थी आत्री अपरिचित लोगों के मध्य में और वो आगे बढ़ गई और अंतते हैं वो उस कमरे में आई उस इस इस्थान में जहां नियुमी उसे लाई थी और उसने क्या पाया? हर को इसकी पीट थप थपा रहा था और कह रहा था रूत तुम्हें हम यहां पर पाकर आनंदित हैं उसने मत भेद पाया उसने कुछ बुरा पाया उसे परिशानी मिली और प्रचारक जो आपको यह बताता है कि मसीही जीवन फूलों की सेज है या तो वो आपको धोका दे रहा है या उसे कभी भी कोई अनुभाव नहीं हुआ संसारा आपसे घिरना करता है और लोग आपसे घिरना करते हैं आपको प्रबु के लिए ठुकराए हुए कुछ लोगों के साथ मार्ग लेना होगा और हसा गया उपहास उड़ाया गया या कुछ भी आपको भिन होना है आप दूसरे देश की संतान है मेरी पत्री जैसे कि मैं फिर इसका उल्ले करूंगा ये करने में इतना भला प्रसित होता है क्यों नहीं मसी इस्त्रियां उन दूसरी इस्त्रियों के समान कपड़ी पहनती है मैंने कहा हम सब अमरीकन हैं क्या हम नहीं हैं मैंने कहा हैं नई शरीमान अच्छा तो हम क्या हैं मैंने कहा हम ना तो जर्मनी, फ्रांसिसी, बेल्जियमी, स्वीस, अफ्रीकन या अमरीकन या उन में सो कोई नहीं परंतो हम क्या हैं मैंने कहा हम मसीही हैं अमरीकन, अमरीकनों के समान वेवार करते हैं जर्मनी, जर्मनियों के समान वेवार करते हैं क्योंकि वो उनकी रास्टी आत्मा है और हमारी भी रास्टी आत्मा है वो पवित्र आत्मा जो परमेश्वर की ओर से आता है सुर्थ से और आप उसके जैसा वेवार करते हैं आपके आश्रन को वैसा स्वेम मनाता है जैसे वे वहां थे क्योंकि आप दूसरे संसार के हैं ये सत्त है कि हम अमरीका में वास कर रहे हैं ये शारिरिक भाग है परंतो वो प्राण जो हमारे आचरन को चलाता है उपर से है हम उपर से जीते हैं क्योंकि हम उपर से जन्में हैं सारे मसीही उपर से जन्में हैं ये शुने कहा मैं नीचे से नहीं हूँ मैं उपर से हूँ ज़ि मैं पिर्थवी से होता तो मेरे लोग मेरे लिए लड़ते परंतो मेरे राज ये उपर का है इसी परकार से प्रतेक मनुष्य जो स्वर के राजिस से जन्वा है वो उपर से है अब ध्यान से देख रहे हैं जैसे कि हम आगे बढ़ते हैं हम उन्हें निराशा में आते हुए देखते हैं वहीं जहां आप भीतर आते हैं जब आप पवितर आत्मा पाते हैं निश्चे ही हुआ मेरे साथ हुआ उपास उड़ाया गया और सब कुछ तब ध्यान देखते हैं जब आप मसीह हो जाते हैं तो यह आपके लिए कठिन हो जाता है क्योंकि आपको एक जीवन से जो तड़क भड़क और संसार के आनंद का था दूसरे जीवन में समायोजन करना होता है परमेश्वर के लिए पवित्र आपको इस ओर स्वेम को समायोजन करना होता है और रूथ को समायोजन करना था क्योंकि उस देश में जहां खाने की बहुतायत और हर चीज़ आदर युक्त थी उन लोगों को जो हस रहते उसका उपहास उड़ा रहते उस देश में उसे खेत में से सिला बीनना जो खाना है अपने कपड़े में समेट कर घर ले जाना है और तयार करके कुछ रोटी बनानी है वो और उसकी सास इसे खाती जब वो वहां पर थी उन्होंने पाया जब वो सिला बीन रही थी अब उसने अपना निर्णे लिया ये उसका निर्णे था अब अगली चीज उसे सिवा करनी थी और यही कलीसिया को करना है कलीसिया आपके निर्णे लेने के पश्चाथ आपको सिवा करनी है परमेश्वर की योजना के अनुसार उसकी सिवा करनी है उसके खाखा के अनुसार आपको परमेश्वर की सिवा करनी है रूत निर्णे ले रही है अब रूत अपने निर्णे के आधीन सिवा कर रही है अब एक मिनट ध्यान दें अब वो सिला बीनने के लिए खेत में जाती है अब उसकी माँ उसे बताती है जो कि पुराना नियम नए को बता रहा है आप जानते हैं उसकी माँ ने उसे बताया कहा हमारा छुडाने वाला एक निकट कुटम भी है और उसका नाम बॉआद है वो एक धनी वेक्ती है और वो निकट छुडाने वाला कुटम भी है तू उसके खेत में जा और संभव है दूसरे के खेत में ना जाना उसके खेत में जाना कैसे पवित्रे आत्मा हमें बताता है कि किसी परकार कलीशिया की पुष्टक, किसी परकार का केटिकिजम उसमें ना जाना, परंतु परमेशर के खेत में जाना, पुरान आनियम, बाइबल ना कहें, अच्छा हम ये कहेंगे, हम ये कहेंगे, परात्मा के लिए, हम ये लेंगे, खेत में बने रहें सीधे, उसमें जाएं, क्योंकि वो निकट छुडाने वाला कुटम भी है, परमेशर का वचन, पुराना नियम, नए नियम का निकट कुटम भी है, पुरानी कलीशिया, नए कलीशिया की मा है, देखिए, एक मसीही, एक विश्वासी, किसी दूसरे खेत में ना जाना, उसी के खेत में रहना, और संभाव है, किसी दिन तू उससे अनुग रह पाए, और एक दिन जब वो खेत में थी, ये धनी यूवक, जिसका नाम बोच था, एक शासक, धनी वेक्ती ने आकर और उसे देखा, और जब उसने उसे देखा, तो उसे उसस्तरी से प्रेम हो गया, उसने सोचा ये कितनी भली इस्तरी है, उसने उसके चरित्र को पसंद किया, इसमन रखें, उसने कहा, मैं जानता हूँ, लोग जानते हैं, कि तू सुसील इस्तरी है, अपना नेड़े साफ सुथरा लिया है, सीधी वापस आई, ठीक वैसे ही जीवन बिताया, जैसे उसने कहा, वो वैसा ही करेगी, नहीं तो आज वे कहते हैं, हम जानते हैं कि तू एक मसीह है, हम जानते हैं कि तू परमेश्वर का जन है, क्योंकि कोई मनुष्य इन आश्चर कर्मों को नहीं कर सकता, जब तक कि परमेश्वर उसके संग ना हो, यही बात निकोदीमस ने येश्व से कही, कहा, रभी, हम जानते हैं कि तू परमेश्वर की ओर से गुरू होकर आया है, कोई मनुष्य इन कारियों को नहीं कर सकता, जब तक परमेश्वर उसके साथ ना हो, जब वो उसे वहाँ बैठा हुआ देखता है, और उसके हिर्दे के विचारों को परक्ता है, इस तरी ने उसका कपड़ा चुआ, उसने घूम कर कहा, किसने मुझे चुआ, सब ने मना किया, वहाँ पीछे भक्त गड़ों में देखकर, और कहा, तू जिसे लहू बहने का रोक था, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया, कहा, कोई मनुष्य ये नहीं कर सकता, जब तक परमेश्वर उसके संग ना हो, हम जानते हैं, कि तू परमेश्वर की ओर से आया है, हम तुझे सुए कार नहीं कर सकते, क्योंकि हम कलीश्या से निकाल दिये जाएंगे, समझे, भाई वेस्ट, वो साटी हुई दाखलता, जैसे कि हम पिश्री रातरी बात कर रहे थे, वे आपको बहार निकाल देंगे, परंतु हिर्दे के भीतर हम जानते हैं, कि तू मूल दाखलता से आया है, हम डालियां हैं, हम जानते हैं क्योंकि हम देखते हैं, वो ही जीवन जो परमेश्वर में है, वो तुझ में है, यही जो बोज ने रूथ के अंदर देखा, वो साफ इस पस्ट निर्णे, वो गुण संपन इस तरी वहां खड़ी है, और उस महिला के साथ प्रेम हो गया, अब मैं चाहता हूँ कि आप ध्यान देए, नियोमी, पुरानी कलिसिया, उसने रूथ को अपने धरम के सारे नियम खोल कर बताना आरम कर दिये, जैसे कि पुराना नियम नए के की प्रती चाया है, नए के, मैं चाहता हूँ कि आप इस कहानी को यहां ले लें, अब च्छायाएं दिखाना चाहता हूँ, पुराना नियम, ने नियम को व्याख्या देता है, जदी केवल आप इसे पढ़ेंगे, क्योंकि ये ने की आने वाली च्छाया है, अब यदी मैं उस दीवार की ओर जाऊंगा, मैंने स्वेम को कभी ने देखा, और मैं अपनी परच्छाई देखता हूँ, तो मैं जान जाऊंगा, कुछ धाना बनेगी कि मैं कैसा दिखाई पड़ता हूँ, ये आप नहीं जानते, आप की नाया नियम क्या है, तो पुराना पढ़ हैं, और आप इसकी परच्छाई देखेंगे, समझे, और तब जब नाया नियम भीतर आता है, आप कहते हैं, क्यों निश्चे ही ये, ये ही है, इबरानियों की पुस्तक वापस जा रही है, पालू इ अब इस पर ध्यान दें, जब रूत ने कहा, याने नियमी ने, रूत से कहा, अब ये हमारा निकट कुटम भी है, और यदि तू इससे अनुगरे पास सकती है, तो तू विश्राम पाएगी, और ये, ये, तू अनुगरे पास सकती है, तो तू विश्राम पाएगी, बॉज, मसी का प्रति निदित्व करता है, धने मुनुशे, सब वस्तों का उत्तरादाकारी, कटाई का स्वामी, कैसे जब बॉज वहां उस बग्गी पर सवार होकर आया, चारो और अपने खेतों पर द्रिश्टी डाली, और उसकी द्रिश्टी रूत पर पड़ी, वह स्वामी था, वह सारी कटाई का स्वामी था, और उसकी द्रिश्टी में उसने अनुगरे पाया, यही कलीसिया ने आज किया है, जब उसकी कटाई का स्वामी पास से निकल रहा है, वह किसी बड़े भवन की ओर नहीं देख रहा है, उची मिनार अच्छी प्रिशश्ट, गायन मंडली, वह पुर्शों इस्त्रियों में व्यक्तियों को देख रहा है, जो कि मसी के लिए समर्पित, और एक साफ स्पस्ट, उसकी सेवा के लिए स्वाम को पवित्र किया है, परमेश्वर में इसका विश्वास करता हूँ, इसके प्रतेक वचन का, जब आपका वचन कुछ बात कहता है, मैं ठीक उसके साथ बना रहता हूँ, ये आपका वचन है, मैं इसका विश्वास करता हूँ, प्रतेक वचन का, ये वही ढूंड रहा है, कटाई का स्वामी, यही है जो देना चाहता है पवितरात्मा उन्हें जो भूके और प्यासे हैं धन्ने हैं वे जो भूके और प्यासे हैं चुकि तुम तृप्त किये जाओगे आज वो उसी कलीशिया को खोजने का यतन कर रहा है अब तब रूट से कुछ करने को कहा गया जो एशोभनी है था परंतु वो तयार थी क्योंकि उसने अपना निर्णे लिया था किस प्रकार का विश्वासी क्या ही सिद्ध नमूना है नियोमी पुरानी कलीशा ने कहा आज रातरी जा ये जो का समय है ओ क्या ही सुन्दर विचार जिस पर हम यहां टिक सकते हैं नियोमी और रूत जो की रितू में आई थी जो की रितू रोटी का समय था वो समय अब धी जब ताजी रोटी परूसी गई और कलीशिया इस अंत के दिन में पागान के दो हजार वर्षों की शिक्षा से निकलते हुए और आदी आदी बातों से इस जो की रितू में भीतर आती है और जीवन की ताजगी सुरक से मधू रसल मधू की रोटी के विशे में बात करता है यही है सुरक से रोटी जीवन की रोटी मैं हूँ तुम्हारे पूरवजों ने मनना खाया और मर गए परन्तु मैं जीवन की रोटी हूँ जो परमेशर के पास से आई है सुरक से ज़र्दी मनुश्य इस रोटी में से खाएगा तो वो कभी नहीं मरेगा और कलीसिया इन अन्त के दुनों में भीतर लाई गई है अब ठीक जो के समय में रूत एक अन्य जाती निकाली हुई भागी हुई भीतर लाई गई ताकि दुलहन के समान स्विकार की जाए उसने कहा अब तेरा कपड़ा तुझ पर ढखा रहे ना कि अपने कपड़े उतार देना आज से कितना विपरीत है जब तूसे मिलने को जाए तो अपने कपड़े बांधे रखना आज रात्री वो जो फटकने जा रहा है जा और अपना कपड़ा अपने ऊपर रखना उससे मिलने के लिए स्वेम को ढाक कर रखना आज वे अपने आप को उगारना चाहते हैं स्वेम को ढाकें जा क्योंकि वो जो बरसा रहा है और तब उस स्थान को चीन लेना जहां वो लेटता है कि आपने ये किया है बहुत वर्षों पहले गुलगुलता पर मैंने अपने हिर्दे में चिन्नित कर लिया कि उसने अपना जीवन कहां दिया ताकि वो मुझे ले ले उस स्थान को जहां वो लेटता है चीन ले यही हर विश्वासी को करना चाहिए चिन्नित कर ले कि उसने आप के लिए क्या किया है पिछले रवी बाहर का संदेश कलवरी पर देखने जाना चिन्नित करें कि उसने आप के लिए क्या किया है She said Mark where he lies down, then when he lies down to sleep the rest, you go lie down by his feet, not his head, his feet, unworthy, and take the blanket that he was covered with and pull it over you. He said when he lies down, then when he lies down, then when he lies down, then when he lies down to sleep the rest, you go down to his feet, not his feet, but his feet, and take the blanket that he was covered with and take the blanket that he was covered with. Oh, you see it? Oh, my! I know you may think I'm a fanatic. But that is, excuse me, just right. That's the Spirit of God. Oh, you can see. Oh, God, I know. I can see. You can see that I'm a demon. But this is right to me. That is the Spirit of God. Mark where he laid Calvary, where he laid down in the tomb, in Gethsemane. Mark, and crawl up to his feet. Slide down there and die yourself. Chinh leh, woh Calvary par kahan lehta. Woha kahan kaber mein rukha gaya. Gutsamni mein. Chinh leh. Or uske pairon ki or khasak ja. Woha late or mar ja swim se. There you are. Cover yourself over with his skirt. She said the skirt, she called it. And Ruth said, what you say that I'll do? Oh, what a clear-cut decision for a believer. What the Bible says that I'll do? You are in that city. You are in that city. Same ko uske wastr se dhamp lehen. Usnei kaha palla. Usnei kaha. Or Ruthnei kaha, joh tu kahi ghi, mein woh karungi. Oh, vishwasi ke liye kitna saaf spast nirne hai. Bible, joh kehti hai, mein wohi karunga. It says, repent, be baptized, name of Jesus Christ, I'll do it. If it says, go ye in all the world, preach the gospel, I'll do it. If it says, whatever, it says, Jesus Christ is saying, yes, stay for everyone says me, do I'll do it. The church taking its orders from the word, she laid down. Now, remember, that was a disgrace for that young widow woman to be laying by the side of this man at his feet. A disgrace to the outside world. Dekhye, Khaleesia apna nirdesh vachan se leeti hai, woh leet gai. Ab isman rakhye, ye baat is vidwa ke liye, ay shobaniye thi, ki is purush ke pairon ke pahas ja kar leethe, ek kalanq, bahar ke sansar ke liye. Oh, can you stand it? Here it is. This is it. The church, the young woman, the young man, the older young, is asked to separate themselves from the world and come into a place, a kingdom of the Holy Ghost that's disgraceful to the world. Kya, aap iska paksh liethe hai? Or something on that idea, some disgraceful name. Aapne hirde mein jantate hain, ye sab kis vishay mein hai? Puranthu sansar ke liye wei dharmand ho jate hain. Beepavit wa shor machane waale ho jate hain. Yee kuch inhi vichharo per, koi kalanq ki tna hain. But the church is asked to do it. Are you willing to march the place and lie down? Let the world call you anything they want to. Puranthu kalisya se yeh karne ke liye kaha gaya. Kya aap susthan ko chinnit karne ki icchha rakhte hain? Or later ne ki? Sansar joh chahe, usse kehenne do. Puranha gita gaya karte thay. May ne yehshu ke sath akalye chalna aram kia. Yaakub ke saman pathther ka tkia pahun. Or prabhu ke liye, logon ke sangh apna marg lunga. May ne yehshu ke sath aram kardia. May usme se hoka nikal raha houn. That's it. No matter, I'll pay the price whatever others do. If it means disgrace, if it means to lose home, if it lose family, all your associates, girlfriends, boyfriends, whatever it means, I'll go along. Yehi hai, koi matlab nahi. May uska mullye chukhahun ga. Doosre joh bhi karay. Yadhi iska arth kalang hai. Yadhi iska arth ghar se khona hai. Paribar ko khona hai. Aapke sare sambandhi, mahilah mitr, ladakye mitr, iska joh bhi arth hai, may akela jahun ga. I'll take the way! If my neighbor says I'm a holy roller, a pentecostal or a fanatic, I don't care what they say. It's not one bit of difference to me. I've started it, I've made my decision clear, and I'm going through. He was the only one Boaz found her out in a field. He said, look. He said, who are you? He said, my name is Ruth. All the Movanites, they come to sojourn with us. Yes, I've heard of you. Now, I've heard of you. I've heard of you. इन्ने को ठका देने वाले खेतों से, ओ, ये इतना मधूर था, जब बॉआज, जब उसने, उसे खेत में पाया, मैं इसे नहीं चूफ सकता, बॉआज ने उसे बाहर खेत में पाया, उसने कहा, देखो, उसने कहा, तु कौन है, कहा मेरे नाम रूत है, ओ, वो मौबनी जो हमार पास परदेश ही होकर आई है, हाँ, मैंने तेरे विशे में सुना है, तू दूसरों के खेत में ना जाना, औह, मुझे ये पसंद है, मिशन की धुलकी आरब ना करना, ठीक मेरे ही खेत में रहना, मेरे साथ टिकी रहना, उसने उससे प्रेम किया, यहीं रुक, मेरे साथ रुक, यहां आप सपास, जगा-जगा मत घूम, यहीं रहे, ज़िए इसका अर्थ, इसका उसका था, दूसरे का बलिडान, और मुझे अपना पीना छोड़ना होगा, अपनी चोरी जूट बोलना छोड़ना होगा, मैं ठीक इसके साथ बना रहना चाहता हूं, समझे? और इसने फिर कहा, उसने कहा, अब ये तुझे परिशान नहीं करेंगे, क्योंकि नौ जवानों को मैंने आग ग्या दी है, कि तुझे अपमान इतना करें, आमीन, मुझे ये पसंद है, उसकी सुरक्षा, ये किसने कहा, कटाई के स्वामी ने, खबरदार, मेरे अबिश्यत को ना छूना, मेरे भश्यतकताओं की हानी ना करो, क्या ये ठीक है? क्योंकि मैं तुम से सच-सच कहता हूँ, कि तुम्हारे लिए ये अच्छा हो, कि चक्की का पाट तुम्हारे गले में टांग दिया जाए, और समूदर में डाल दिया जाए, जो मेरे इन छोटे से छोटे को ठोकर खिलाए, ये ठीक है, इन्हें ठोकर भी ना खिलाना, मैंने उन्हें आग गया दी है कि तुझे ना चुएं, ओ, इस संसार को देखें, ये सथाने वाला है, उसका समय आ रहा है, तब वो युवा मनुश्यों के पास गया, दूसरा उसने कहा, ये जीवन के लिए सिला बीन रही है, अब मैं, तुम कटाई वालों से चाहता हूँ, दूसरे शब्दों में, तुम दूतो, प्रतेक, एक एक बार मुठी मुठी भर, जान बूज कर छोड़ दो, ओ, उसके लिए ये सब ठका देने वाला ना हो, परन तुम प्रतेक, एक एक बार, उसे अच्छा संदेश सुनने दो, पवित्रा आत्मा की अच्छी सामर्थ उसे ढाके रहे, एक बार, उसे मालुम होने दें, कि मैं अब भी वहीं पर हूँ, उसके मद में चंगाई होने दो, या एक आश्यर करम ताकि वो जान सके, मैं उसके मद में हूँ, यही है, क्या आप उन थोड़ों को ढूनना पसंद नहीं करोगे, मैं आशा करता हूँ, इस पराता है, कुछ को पाऊंगा, क्या आप ने मुठी भर ताज़ा जो, प्रभू कुछ करता है, जो वो किया करता था, कुछ ऐसा जो हम जानते हैं कि वो करता है, वो कटाई का स्वामी है, केवल वो ही है, जो मुठी भर छोड़ सकता है, मैंने सर्दूतों को आगया दी है, कि इस पराते उस अराधना सभा में जाओ, मैं चाहता हूँ, कि वे कुछ निश्चे तनिश्चे चीज़े करें, मैंने उन्हें आगया दी है, और वे ये करेंगे, ओ, अब यहां उसे एशोबनी भाग लेना था, कि लेटे, वो चाहे जो भी कहलाए, वो आप जानते हैं, वेर्श्या कहलाई जा सकती थी, वो एक अपमान महिला कहलाई जा सकती थी, तो भी वो थी नहीं, और उसने ठीक उन्ही नियमों का पालनी किया, जो उसे दिये गए, इसलिए उसने जाकर स्वेम को ढाक लेती है, उस ओरने से जो उसने ओर रखा था, वो कहा जाएगी कबर पर, कहा जाएगी जहां वो विश्राम कर रहा था, वहीं जहां मैंने उसे पाया, कुरूस पर वहां जहां मेरा बचाने वाला मरा, वहां जहां पाप से धुलने के लिए मैं ले जाया गया वहां मेरे हिर्दे पर लहू लगाया गया वहां एक चश्मा लहू से भरा हुआ एमेन्वेर की शिराओं से निकलता है जहां पापी उस बाड में डूब जाते हैं और अपने अपरादों के दागों को धो लेते हैं उस इस्थान को चिन्नित कर लो जहां वो लेटा वहां उसके साथ क्या आप कैलवरी पर जाने के लिए तयार हैं? इस पर आता है जैसे कि मैंने पिछले रिवी बार कहा था क्या आपने अपने जीवन में उस इस्थान को चिन्नित कर लिया है क्या आप स्वेम को वहां ले आए हैं उस इस्थान पर जहां येशु क्रूस पर चढ़ाए गया था हम इसकी सरहना करते हैं परंतु आपके कुरूस पर चढ़ने के विशे में क्या है? क्या आप उस एशोबनी नाम के साथ जैसे की एक पवित्र शोर करने वाले एक हड़ धर्मी या जो भी है जो भी दाम हो उसके साथ अपना मार्ग लेने के लिए तैयार हैं? क्या आपने इस थान को चिन्नित कर लिया है? ताकि आप वहाँ जाकर उसके संग लेट कर कहें प्रभू मैं यहाँ पर हूँ फिर क्या? उसी ओडने को अपने उपर खेंच लें जो उस पर था एक इस तरी ने हमारे प्रभू से कहा प्रभू मेरे दो पुत्रों को यह परदान करें कि तेरे राज्य में एक तरे दहने हाथ और बाएं हाथ पर बैठे उसने कहा क्या आप वही प्याला पी सकते हो जो मैं पीता हूँ यह कड़वा नुभा है हाँ क्या तुम भी वही बप्तिसमा ले सकते हो जो बप्तिसमा मैं लेने पर हूँ लेट जाओ उस पर वही ओड़ना उड़ा दो एलिया उटा लिया उटा लिया गया था एलिया ने वही ओड़ना पैका जो उस पर था कि इरिशा को ढाका एक दूना भाग इस आत्मा का वोही चीज केवल दूना भाग वोही सामर्त और कुछ अधिक नहीं कोई महान नहीं केवल इसका दूना भाग जैसे मुसा जब वो ठक गया था तो उसके ससुर ने उससे कहा तू स्वेम को ठका रहा है परमेश्वर से प्राथना कर कि तेरे आत्मा को लेगा और दूसरों पर डालेगा और उसने प्राथना की और उसने आत्मा ली और उसे दूसरे सत्रों पर डाला और सत्तर भवशवानी करने लगे उनके पास कोई और अधिक सामर्थ ना थी उनके पास अधिक यांतर की थी बस यही है वही चीज केवल अधिक यांतर की आज भी ऐसा ही है एक मनुश्य ऐसा नहीं कर सकता परमेश्वर की यांतर की हर स्थान पर कारे कर रही है परंतु ये वही सामर्थ है वही पवितरा आत्मा वही एशू अब कंबल लिया पवितरा आत्मा जब वो स्वें में मर गई उस इस्थान को चिनित किया जहां वो मरा जहां वो विश्राम के लिए लेटा तब वो लेट गई और उस कंबल को लिया जो उस पर था उसे अपने उपर खेंच लिया और मने शिजाग उठा बोला कौन है उसने कहा मैं रूत हूँ मौाबनी तेरी दासी और मने शिजाग उठा बोला अमें वो उठ गया और बोला मुझे प्रतीत होता है और जानता हूँ कि तू एक भली इस्त्री है आमीन ओ क्या ये आपके प्राणों में कपकपी उत्पन नहीं करता तू एक भली इस्त्री है और उसमें क्या उत्तर दिया परन्तू तू अपने निकट कुटमबी के समीप है आमीन तू मुझे विश्राम दे सकता है मैं यहाँ आगई हूँ और लेड़ गई हूँ चरित्रहीन इस्त्री के लिए नहीं मैं यहाँ दिखाने के लिए नहीं लेटा हूँ लोगों को दिखाने के लिए मन्य भाशा में बोल सकता हूँ लोगों को दिखाने के लिए कि मैं आत्मा में नाच सकता हूँ और लोगों को दिखा सकता हूँ कि मैं चिला सकता हूँ परंतु मैं यहां आ गया हूँ कि तु एक निकट कुटुम्बी है यह दिखाने के लिए नहीं कि मैं कुछ बड़ा कर सकता हूँ परंतु तु मेरा रिष्टदार है, मैं आ गया हूँ, क्योंकि तु मेरा निकट कुटुम भी है, और केवल तु ही है, जो मुझे छुड़ा सकता है मसीही मत परिवर्तत आचार वेवार देखिये, कलीशिया के लिए, समझे, तु मेरा निकट कुटुम भी है और उसने कहा, तु एक भलिष्ट्री है, और मैं तेरा निकट कुटुम भी हूँ, अब अपने आप को ढाप और भोर तक लेटी रहे ओ, इस कंबलते स्वेम को ढाक ले, मैं तेरा निकट परिवार का सदस्य हूँ, भोर तक यहीं लेटी रहे, विश्राम कर रही है आमीन, आमीन, मैं तेरा निकट कुटुम भी हूँ, विश्राम कर, आमीन जब भोर हुई, पॉफटने से पहले, उसने जौका एक बड़ा भाग एकत्र किया, छेनफ हुए, मैं विश्वास करता हूँ, यही था, उसके दुशाले में डाले, और वो घर चली गई और नियूमी ने कहा, मेरी पुत्री, आपके वेदी पर से उठकर चले जाने के पश्चात, मा, अब क्या हुने जा रहा है, अमीन, विश्राम, आमीन, रूत, तु विश्राम कर, चुकि उस मनश्य को तब तक विश्राम ना मिलेगा, जब तक वो छुटकार का, पूरा मूल्य का भुकतान ना कर दे, आमीन, आमीन. ठीक वहीं जहां मैं खड़ा हूँ, आमीन, वो तब तक विश्राम ना करेगा, जब तक वो छुटकार का पूरा दाम ना चुकता कर दे, तुम्हें छुडाने के लिए, हर चीज जो आपने कभी खोई है, हर चीज जो आपके पास थी. आप छुडाने के नियम को इस्मन रखें, जाते के हम समी पा रहे हैं, सभा के अंत में, छुडाने की सारी वेवस्ता ये है, इसके पहले कि कोई व्यक्ति कोई खोई गई संपत्ति छुडाये, उसे सबसे निकट कुटम भी होना है और अगली बात वो एक खरावेक्ती होना चाहिए एक सजन पुरश इसे करने के लिए और उसके पास परियाप्त पैसा होना चाहिए कि ये करे और तब उसे एक खुली गवाई देनी होगी कि उसने ये किया है और तब उसके पश्चात ये उसकी संपती है इसलिए अब देखिए बोज मसी को दर्शाता है अब रूथ कलीसिया का परतिने जित्व करती है आप विश्वासी और अब परमेश्वर पुराने नियम में केवल एक ही मार्ग था कि वो आकर जो खोया था छोड़ा सके परमेश्वर को मनुष्य का निकट संबंदी बनकर आना था और केवल एक ही मार्ग था कि वो मनुष्य का निकट कुटम भी बनकर आता कि उन में से एक हो जाए आमीन मैं बिली गराम के साथ सहमत नहीं हूँ कि परमेश्वरत में तीन वेक्ति गट वेक्ति हैं या किसी भी त्री एक्ता वाले शिक्षास से इस बात पर ये ठीक है मैं त्री एक्ता में विश्वास करता हूँ परन्तु इस लीति से नहीं कि वे तीन वेक्ति हैं वो एक है ये कथा स्वें में कुछ नहीं परन्तु ये इसे सिद करेगी God became man He had become kin folks and he couldn't be God in us sinners creations of his creation creative beings of his creation cause we couldn't be kin folks there so God became man that man might became God become God Amen परमेश्वर मनुष्वे बन गया उसे निकट कुटुम भी बनना था और वो परमेश्वर नहीं हो सकता था और हम पापी लोग उसकी सृष्ष्टी की रचना थे उसकी सृष्ष्टी के जीवन क्योंकि हम वहां के निकट कुटुम भी नहीं हो सकते इस लिए परमेश्वर मनुष्वे बन गया ताकि मनुष्वे परमेश्वर हो सके परमेश्वर हो जाए आमीन हम पापी मनुष्वे होने के नाते परमेश्वर एक पापी बन गया हमारे पापों को अपने उपर ले लिया पापों को ना जानते हुए तो भी एक पापी था क्योंकि हमारे पाप उस पर रखे गए ताकि हम वो मैं बन गया ताकि मैं वो हो जाओं समझे वो एक पापी बन गया ताकि मैं एक परमेश्वर का पुत्र हो जाओं वो एक पापी बन गया ताकि आप परमेश्वर के पुत्र हो जाएं और अब हम परमेश्वर के पुत्र और पुत्रिया हैं क्योंकि परमेश्वर हमारा निकट कुटूम भी हो गया था जब उसने हमारा शरी धारन किया और इस तरी से जन्मा परमेश्वर दूसरा वेकते नहीं परमेश्वर स्विम पहले तो मुटियस 3.16 में कहा और इसमें संदे नहीं की भक्ती का भेद गंभीर है अर्थात वो जो शरीर में प्रगट हुआ परमेश्वर आत्मा में धर्मी ठहरा आदे में वचन था वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था और वचन तेहधारी हुआ वचन मनुष्य बन गया निकट कुटुम भी हो गया वो एक मनुष्य बन गया वो मिर्तिव बन गया ताकि उसकी मिर्तिव से मैं जीवन बन शकूं मैं हो जाओं, जीवन पाओं वो कंगाल हो गया ताकि उसकी कंगाली से मैं धनी हो सकूं वो जो मैं था, वो हो गया ताकि मैं उसके अनुग्रे से वो हो सकूं जो वो है हो प्रभु तब परमेश्वर की सामर्थ के विचे में बाते करते हैं ये ठीक पवित्रवचन है और ये ही पवित्रवचन ने कहा है ताकि हम हो सकें प्रेम क्या है? पिता ने हम पर अपना साया किया हम पर चाया की ताकि हम जो पापी अलग के हुए परमेश्वर से दूर परमेश्वर के समीप लाए जा सकें इतना हो कि हम परमेश्वर के पुत्र और पुत्रियां हो जाएं ना की दास अन्यजाती कलिसिया कभी भी दास नहीं है नहीं श्रीमान अन्य जाती कलिसिया, पुत्र और पुत्रियां हैं, आप परमिश्वर के पुत्र और पुत्रियां हैं, जिन्हों ने पवित्र आत्मा प्राप्त किया है अब यदि आप और पावित्र आत्मा से होका निकले हैं, तो आप पुत्र और पुत्रियां हो गए अब पुत्र और पुत्रियां किस के पास परमेशर के सनमुक शक्ती है सरदूत क्या है सरदूत एक सेवक है ये ठीक बात है वे उसके दास है आप क्या है उसके पुत्र और पुत्री उसे छोड़ स्वर्ग में किस के पास समर्थ है एक पापी जो अनुगरे से बचाया गया है या एक परधान सवर्दूत जो उसकी देनी और खड़ा है वो पापी जो अनुगरे के दोरा बचाया गया है उसके पास अधिक अधिकार है बजाए परधान सवर्दूत के जो उसके बराबर में बिना पाप के खड़ा है क्योंकि वो एक पुत्र है पुत्र के पास सेवक से अधिक अधिकार है ये ठीक बात है वो हम भूल गए कि हम क्या है बहुत बार हम भूल गए हमें किसने बनाया हम क्या है जो हम है ये हो जाने के बाद तब हम भूल गए कि हम यहां कैसे आए जब परमेश्वन ने स्वेम से ओ पिता का कितना बहुमूल ये प्रेम आदम की गिरी हुई जाती को दिया अपना एक लोता पुत्र दुख सहने को दिया और हमें अपने अनुगरे से छुडाया ओ कैसे हम कभी भी जान सकते थे Mid-rendering rocks and darkening skies My Savior bows His head down The opening veil revealed a way To heaven's joy in the endless day On Christ the solid rock I stand All other grounds are sinking sand When I survey the wondrous cross For all the Prince of Glory died I tell all my feelings to be but lost It's right बीच से फटी चटाने और अंदकार भरी आकाश मेरे बचाने वाले ने अपना सर जुकाया और मर गया खुले हुए परदे ने मार्ग को प्रगट किया उस स्वर्ग के आनंद और ना समाप्त होने वाला दिन मसी पर जो ठोष चटान है मैं खड़ा हूँ बाकी सारी धर्ती धसने वाली रेथ है जब मैं अधबुत कुरूस से जीवित रहता हूँ जहां महिमा का राज कुमार मरा मैंने अपने सारे पाप नस्ड होने के लिए गिने ये ठीक बात है एक ने कहा जीते हुए उसने मुझसे प्रेम किया मरते हुए उसने मुझे बचाया गड़कर वो मेरे पापों को दूर ले गया जी उठते हुए उसने सदा के लिए धर्मी ठहराया किसी दिन वो आ रहा है ओ महिमा वाला दिन यही कलीशिया का विशे रहा है यही उसका दृष्टी कौन रहा है यही इसका हिर दे रहा है यह पिर्थवी इस निकट छुड़ाने वाले कुटुम्बी के लहु से नहाई है कि आदम की गिरु ही जाती को छुड़ाए ध्यान दें वो यहां है एक छुड़ाने वाला निकट कुटुम्बी अब पहली बात उसे एक योग्य मनश होना चाहिए मस्य से कौन अधिक योग्य होगा येशु से तब दूसरी बात उसके पास पैसा होना चाहिए वो इसे कर सकने के योग्य होना चाहिए उसने सरगों का अधिकार लिया उसने सिद कर दिया कि ये उसने किया है वो पांच रोटी और दो मचली लेकर पांच हजार को खिला सकता है उसके पश्चाथ बचेवे टुकडों के पांच टोकरे उठाए गए वो कुएं से पानी निकाल कर और उसे दाखरस में बदल सकता है वो समंदर में से मचली लेकर उसके मुख से सिक्का ले सकता है सोने का आमीन वो वो नहीं था वो निर्धन बन गया अपना सिर रखने के लिए इस्थान नहीं था वो निकट कुटुम भी बन गया धनी लोगों का निकट कुटुम भी नहीं सब लोगों का निकट कुटुम भी उसने एक छुड़ाने वाले का स्थान लिया तब उसे क्या करना था तब उसे जनता के संब गवाई देनी थी अगली प्राता रूत ने कहा याने ने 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 कहा रूत विश्राम कर अब सब कुछ ठीक हो जाएगा चुकि तुने उसके दृष्टी में अनुग रह पाया है God let me do that Let me find grace in His side Then when morning break When the trumpet of the Lord shall sound and time shall be no more And the morning breaks eternal bright and fair When the saved owner shall gather over on the other shore When the roll is called up yonder I'll be there Resting now Waiting for the full redemption Parmishwar मुझे ये करने दें मुझे उसकी दृष्टी में अनुगरे प्राप्त हो तब जब भोर हुई जब प्रभु की तुरी फूकी जाएगी और समय और ना होगा और भोर होती है अनंत, चमकदार और साफ और सब बचाएवे इस पिर्थवी पर से दूसरे किनारे पर एकत्र होंगे जब वहाँ सारे नाम पुकारे जाएंगे, मैं वहाँ होंगा अब विश्राम कर पूर्ण छुटकारे की परतिक्षा हो रही है ध्यान दे, मेरे पास ये है, अब उसका बयाना, मैंने पूरा दुशाला जो से भर लिया और घर जा रहा हूं, मैं वहाँ पहुचा, उसने ये उसे दिया, पूरे छेन पुए ना पे छे का अर्थ है, संसार के 6,000 वर्ष, मनुष्य के 6 दिन, मनुष्य की रचना छटमे दिन हुई, 6,000 वर्षों में संसार की रचना हुई, सातमे में में परमेश्वन ने विश्राम किया 6,000 वर्ष तक कलीशिया पाप के बदले परिश्रम करेगी, परमेश्वर की सामर्थ, जोकी रोटी के साथ, और तब अनंत विश्राम में ठीक है, विश्राम पर्तीक्षा जोके 6 नप हुए, उसने उसे दिये ताकि उसे संपूर्ट छुटकारे तक ले जाए, इसमें आनंद लेकर मैं अतीपरसन हूँ, अब हम जल्दी से इसके अंत में पहुचें, अब हम पाते हैं कि अगली प्राता है, जब वो सो कर जागी, वो अनंद थी, प्रतीक्षा में थी, और वो वेक्ती आया, वो नीचे गया, वहाँ एक और वेक्ती निकट कुटम भी था, जिससे पहले इस तरी को छुड़ा लेने का वास्ते विकल्प था, इसे लेने के लिए क्या मेरे पास समय है, अच्छा एक मिनिट और, हम इसके भाग को लेंगे, जो भी है, अगला वला दिस्तांत में है, उसके पास आप के लिए विकल्प था, वो शेतान है, क्योंकि आप ने पाप किया था, और पहले आप उससे संबंदित हैं, क्योंकि आप उसके एक संपत्ती के समान हैं, क्योंकि आप पाप में उत्पन हुए, अधर्म में बने, संसार में जूट बोलते हुए आए, और वो इसे छुडा ना सका, वो इसे ना छुडा सका, इसलिए मसी आया और मनुश्य बना, कि हमारे पापों को दूर ले जाए, हमें छुडाने के लिए, क्या आप ये देख सकते हैं, और दूसरा वेक्ती ये नहीं कर सका, शेतान पापों के लिए ना मर सका, क्योंकि दूशित करने वाला वो ही था, जिसने पाप बनाया, समझे, वो नहीं कर सका, वो उसके उत्रा अधिकार को बिगार देगा, दूसरा वेक्ती, और उसको बिगार देगा, क्योंकि वो एक शतान है, वो दूसरा शतान ना बन सका, कि उस पहले वाले शतान को ले जाए, वो पाप ना बन सका, क्योंकि वो पहले ही पाप था, परन्तू मसी, पापी बन गया, वो हमें छुडा सकता था, हलेलुया, हम छुडाए हुए हैं, हम छुडाए हुए हैं, का अर्थ है वापस ले आना, हम छुडाए हुए हैं, इसलिए अगली प्रात है, तब उसे लोगों में गभाई देनी थी, वो गया, और इस पुरुष्ट से फाटक प्रमिला, प्राचीनों के सामने, और ये आम लोगों का इस्थान होना था, और उसने उसके मुक्खी औरता का, उसने कहा, क्या तू उससे इस तरी को छुडा सकता है, अब यदी उसे पहले नियूमी को छुडाना था, ताकि रूत को पा सके, और मसी को पहले यहुदी कलीशिया को छुडाना था ताकि अन्ने जाती दुरहन को पा सके वो नियूमी के साथ एक परदेशी के समान भी तराई एक दूसरे देश ते एक मौबनी मूर्ती पूजक हम लोग यही थे अन्ने जाती एक मूर्ती पूजक और इसमन रखें उसे नीमी को लेना था और जब उसने नीमी को लिया तो उसे वो सब मिला जो नीमी का था इसमन रखें जब मसी आया तो उसने अन्जाती कलीशा के लिए कभी कुछ नहीं कहा वो अपनों में गया वो अपनों के पास आया और उसके अपनों ने उसे ग्रहन नहीं किया वो सदा अपनों के लिए अन्य जाते हो के पास ना जाना सामनीों के पास ना जाना परंत उजराइल की खोई ही भेड़ों के पास जाना और ज़र तुम जाते हो तो सूसमा चार परिशार करो, बीमारों को चंगा करो, मुर्दे जिलाओ, प्रेता आत्मा को निकालो, तुमने जैसे मुफ्त पाया, मुफ्त दो, क्या ये ठीक बात है? उन्हें दो-दो करके भीजा, पहले जाओ, और उसे उस कलीशा को छोडाना था, जब उसने उस कलीशा क को छोडाया, तो उसे अन्हे जाती की दुलहन मिली, आमीन, इसमें यही सौदे बाजी थी, समझे, जब उसने कलीशा को छोडाया, तो उसे दुलहन मिली. अब भात को लोगों को गवाई देनी थी, उसने कहा, क्या उसे चुढा सकता है, उसने कहा, नहीं, तब उससे लोगों में गवाई देनी थी, उसने अपना जूता निकाला, और उसकी और प्हेंका, कहा, तुँ ये रहा, सारा एजरानले जान ले, कि मैंने नियोमी को छुडा लिया है और मैंने रूत को भी ले लिया है आमीन रूत को मैं अपनी दुलन होने के लिए लेता हूँ ये कौन था कटाई का सौमी आमीन वो वहा है मैं नियोमी को छुडाता हूँ और मैं रूत को लेता हूँ और रूत मेरी दुरहन होगी वे क्या कहेंगे वो लिया और राहिल के समान हो गए और उन्होंने हजारों को पाला पोसा और उसके पास ये ठीक बात है इसराइल को वो भी ऐसे ही हो और देखिये उसने एक परिक्षा बनाई लोगों के मद में गवाई येशू ने क्या किया ये करने के लिए उसने लोगों में गवाई दी जब शैतान पाप के लिए नहीं मर सका चू़कि वो पापी था वो पाप का पिता था परन्तु येशु एक दोशीन सुरक का परमेश्वर जिसे मरना ना था नीचे आया और मरकर लोगों में गवाई दी सुरक पिर्थवी के मद्ध में उठाया गया एक लोगों के लिए जनता मद्ध में गवाई उसके कपड़े उस पर से उतार दिये गए और सुरक पिर्थवी के मद्ध में लजजा में लटकाया गया मर गया एक पाप से भरी लजजा से भरी मिर्तियू कि हमें छुड़ा ले एक गवाई लोगों के मद में आमीन उसने क्या किया अपनी धारमिक्ता को लात मार दी अपनी ही महिमा में लात मार दी मेरे पास सामर्थ है मैं अपने पिता से बात करूँगा और सीधा सीधा वो मेरे पास सुर्दूतों की 20 सेनाई भेजेगा वे सारे दृष्य को बदल देंगे एक सुर्दूत इसे कर सकता था वो 20 सेनाई बुला सकता था जिसमें की लगबग 40,000 सुर्दूत होंगे वे क्या कुछ कर सकते थे उसने का है मैं सीधे अपने पिता से कहकर अब ये ठीक बात है वो मेरे पास 20 सेनाई भेजेगा सुर्दूतों की सेनाई यहां आएंगी और इस सारे पर अधिकार कर लेंगी एक क्या करेगा एक तो एक सेकंड में पिर्थू को नाश कर देगा जरा देखिए उसके पास हजारों आसकते थे समझे परंतु उसने वो छोड़ दिया उसने वो सब एक और रख दिया उसने अपना सारा सम्मान रख दिया हर चीज एक और और पापी बन गया और आपके और मेरे लिए मर गया अब बंद करते हुए हम ये कह सकते हैं बंद करते हुए उसने ये किया तब उसने रूत को लिया और उससे विवाह किया और उसने अबेद नाम पुत्र को जनम दिया अबेद यशी का पिता था यशी दाओद का पिता था जो कि मसी का पिता था क्या आप नहीं देख सकते धार्मिकता में होते हुए उस इसपस्ट निर्णे में से होते हुए वो हमारा निकट कुटम भी बन गया इसमन रखे पर्मेश्वर हम लोगों में से एक हो गया कि नीचे आजाए और हमारे समान हो जाए भूक सही प्यास सही मैं प्यासा हूँ मुझे पानी दो और उनोंने उसके मुझे मुझे पत मिला हूँ ओवा सिरका दिया या थिर्स्त बखे हैं उसे हमारे समान प्यास लगी वो जानता है कि इसके बिना कैसे करते हैं वो हमारे समान बीमार था उसने कहा क्या वो मुझसे परानी कहवत ना कहेंगे वैद अपने आप को चंगा कर परन तो उसकी महान सामरत उसके सोईं के लिए नहीं थी उसके पास ये करने के लिए सामरत थी परन्तु वो उसे अपने लिए उपयोग नहीं कर सका नहीं किसी ने मुझसे एक दिन कहा का भाई बरनाम इसके पहले कुछ भी घटे थो आप जानते हैं कि आपको क्या होने जा रहा है मैंने कहा वर्दान मेरे लिए नहीं है मैं इसे अपने लिए प्रियोग नहीं कर सकता ये आप के लिए है आप हैं जिसे इसका अलाब मिलना चाहिए ना कि मैं मैं तो परमेशर का लोगों के लिए दास हूँ आपके लिए परिचारक एक जन सेवक है वो स्वेम को वहां बनाए रखता है जैसे कि मैदान की लिली मदु मक्ही उड़कर आती है और अपना भाग लेती है पास से निकलने वाला अपना लेता है और सब बातें वो दिन रात परिशम करके अपनी चमक को बनाए रखती है और सूसमाचार का सेवक भी यही करता है परमेशर की लीक पर चलता है अपनी गवाई की सच्चाई को बनाए रखता है ताकि संसार उसका भागी हो सके श्रीमान पास्टर लिली वो अच्छा वाला है येशु ने कहा इस पर विचार करो सुलिमान उसके समान नहीं था ये ठीक बात है डॉक्टर लिली मैं समझता हूँ आप सब उसे जानते हैं समझे मैदान की लिली पर विचार करो कि वे कैसे वे ना तो परिशरम करते और काते हैं मैं कहता हूँ तो भी सुलिमान अपने सारे वेभाव में लिली को राग दिन परिशरम करना पड़ता है ताकि चमक को प्राप्त करे अपने वस्तरों को बनाए रखे ताकि अपनी सुगंद और चीज़ें को बनाए रखे और दूसरे वो सुम को खुला रखती है और वे आते हैं और उसमें से लेते हैं मदु मक्हियां और मक्हियां और हर चीज जो उसके पास से निकलती है अच्छी या बुरी उसमें से लेता है मसी का दात इसी प्रकार का होता है मसी से वक सुम को खोलता है मुझे में से संसार को ले लो उसके स्वेम के लिए कुछ नहीं है ये दूसरों के लिए है यही मसी हो गया जब वो हमारा कुटुम भी बन गया वो मनुशे बन गया ताकि संसार उसकी धार्मिकता का भागी हो जाए देखिए और परमिशर के पुत्र और पुत्रियां हो जाए अब उन्होंने क्या किया उन्होंने विवा किया और उसके दौरा वो महान चीज आई तब रूत को पुरुसकार मिला था मसी के पाने के दौरा याने बौाज उसका पती हो जाने के दौरा कलीशिया जो की पुरुषकर्त की गई प्रभु के आगवन के दौरा, जब वो आएगा उस चमकदार बिना बादल की प्रात है, हम विश्राम कर रहे हैं, अब विश्राम कर रहे हैं, वो आएगा, अब क्यों ये छुडा लिया गया है? अब इसके पहले मैं छोड़ू, एक और भाओ, की प्रातना पंक्ती को आरम करें, एक और उद्दद भाओ, इस प्राता मैंने उपर देखा, शब्द छोड़ा लेना, मैं मेरे आरमीन भाओ, लोग मुझे शमा करें, परन्तू मुझे ये रखना है, आगात पहुचाने के लिए नहीं, परन्तू, विचार करने के लिए. देखिए, छुटकारे का क्या अर्थ है, छुटकारे का वास्तविक अर्थ यूनानी भाशा में जो लागू होता है, एक गुलाम को बजार से खरीदना, मैं इस समय उस ग्रीक शब्द का शब्द विन्यास नहीं कर सकता, परन्तू, इसका अर्थ, बजार से एक गुलाम को लेना, छुडाने के लिए. एक वेक्ती ने कुछ गलत किया, इसलिए उसके सौमी ने उसे गुलामी के लिए बेच दिया, वास्ताम में मृत्यू के लिए, और वो बजार में था, वो गुलाम था. परन्तू, एक वेक्ती वहां आया, एक योग्य मनुशे, जो ये करने के योग्य था, और इस वेक्ती को देखा, और उसकी दृष्टी में अनुगरे पाया, उसने उसे छुडाया, उसने उसे गुलाम की मंडी से ले लिया, उसे अपने आपे से बाहर निकाल लिया. ध्यान दें, और वो गुलाम जो एक बार छुडाया गया, फिर से बजार में बेचा नहीं जा सकता, आमीन, फिर कभी नहीं बेचा जा सकता, उस पर, निशान लग गया, और यदि उसने इस विशे में बहुत सोच लिया, कि एक बार छुडाया गया है, कोई भी, कभी भी, गुलामी के लिए उसे फिर नहीं बेच सकता, ओ, परमेश्वर का धन्यवाद हो, कि जब एक मनशे एक बार मसी के पास आ गया, और अमूली लहू से छुडा लिया गया, शेटान आपको फिर कभी गुलाम नहीं बना सकता, आप येसु मसी के लहू में, जब तक आपके छुटकारे का दिन नहीं आता, शुरक्षित हैं, एक गुलाम इसे निर्गमन में देखिये, और देखिये कि यदि ये लेववस्था का नियम नहीं था, मेरा अर्थ लेववस्था में देखिये, यदि ये वेवस्था नहीं थी, एक गुलाम जब एक बार छुडा लिया गया, तो गुलामी के लिए कभी फिर नहीं बेचा जा सकता, ये ठीक बात है, मेरे समान बन गया, आपके समान बन गया, और पाप में शरीर का रूप धरन किया, कोई पाप नहीं जानता था, ताकि हमारे पाप उस पर डाले जा सकें, और हमारे लिए निकट कुटम भी बन गया, मिर्तु से लोगों में गभाई दी, पूरा दाम चुका रहा है. और परमेश्वर का आत्मा गभाई दे रहा है, मंदिर का परदा फट गया था, उपर से नीचे तक, नीचे से उपर को नहीं, परंतु उपर से नीचे को दर्शाया, कि वो स्वेम परमेश्वर था, उसने से फाड कर खोल दिया, उपर से. उपर से नीचे को फाड दिया, और मार्क को खोल दिया, और बलिदान के स्थान उलट दिये गए, और अंधकार और आकरोश से भरे आकाश में आरपार बिजली चमकी, दुपहर में सूर्य अस्थ हो गया, सितारों ने चमकने से मना कर दिया, हर चीज ने एक गभाई दी, हम छुडा लिए गए हैं, हलिलुया, हम प्रात्ना करें so thou, thou shalt cleave unto the word of the Lord, thou shalt be brought into the comertes of the Lord, yea, thou shalt be brought into my rest, saith the Lord, and as a doctrine dost fall, as the dew in this hour, yea, my word is going forth through my servants, yea, thou shalt encompass this earth, but except thou be filled with the Spirit, thou shalt not know the voice of the Lord, therefore the Lord would say unto thee depart thou from iniquity yea, clean up thy life yea, leave those things behind that are worldly yea, that are fleshly that are not a desire unto the Lord for the Lord would say unto thee in this hour that except thou dost repent yea, except thou dost turn unto the Lord with all thine heart and be willing to desert that which is behind yea, the Lord shall not hear thee when he cometh for the Lord is coming as a bride as a bridegroom for his bride and as a bride doth prepare herself and get herself ready for the coming of the bridegroom even so must my children get themselves ready even in this hour that they might be ready at my coming saith the Lord therefore watch ye and pray saith the Lord hearken thou unto my word that is going forth for my word shall not return unto me, boys but shall accomplish those things which I have predestinated saith the Lord that shall be in this last day therefore hearken thou hearken thou turn thou from thine own wisdom turn thou from thine own doctrine yea, turn thou from that which is lengthy and bounding and turn thou unto the word of the Lord and thou shalt be set free yea, my mercy shall be upon thee saith the Lord your heads bowed not just a moment that was prophetic utterance calling to the church after the message now if there is some here who doesn't know him your lives are not right you're invited now to stand here in the presence of this audience the face of God to accept him as your savior the water is in the pool for baptism if someone waiting to start the baptism service right away while we have our heads bowed we're going to take up the moment now by singing I'm going through with your heads bowed now I'm going through yes, I'm going through I'll pay the price whatever others do I'll take the way with the Lord's despised view I've started in with Jesus and I'm going through I'm going through yes, I'm going through do you really mean it now if you do come up here and stand what ever others do I'll take the way are you ready to leave with the Lord like Naomi of old کیا آپ اس پرانی نیومی کے سمان ساتھ لگے رہنا چاہتے ہیں I've started with Jesus and I'm going through from Bethlehem's manger came forth a stranger on earth on earth I long to be like Him all through life's journey from earth to glory I only ask to be like Him to be like Jesus you want to be like your Redeemer کیا آپ اپنے چھڑانے والے کے سمان ہونا چاہتے ہیں to be like Jesus on earth I long to be like Him all through life's journey from earth to glory I only ask to be like Him پرتوی پر اس کے سمان ہونا چاہتا ہوں جیون کی ساری یاترہ پرتوی سے مہمہ میں نے مانگا کی اس کے سمان ہو جاؤں شکست 我是 شکست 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 प्रभू मुझ पर चमक, मुझ पर चमक, प्रकाश के इस तम से उजी आला मुझ पर चमके, मुझ पर चमक प्रभू, मुझ पर चमक, प्रकाश के इस तम से, मुझ पर उजी आला चमक ने दो, उसके समान, क्या कोई और होगा, जिसके समान आप होना चाहेंगे, उसे छोड़ कर, क्या कोई यहां इस युवा महिला के साथ, जैसे इसने घुटने टेके हैं, आएगा, पुराने रूत के समान ले रहा है, अपना मार्ग इस पराते ले रहा है, उसके समान, सारी पिर्थवी से महिमा, मैंने मांगा, केवल उसके समान, जैसा की वो है, कोई और आएगा, अब यहां आकर इस महिला के समान घुटने टेक ले, क्या आपने आरंब कर लिया है, क्या आप अपने हाथ उसके हाथों में डालेंगे, से हमिरे ले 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 एंगे, समाने हाथ कर ले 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 ले, उसके समान होना चाहता हूँ सारी जीवन की यात्रा पिर्थवी से महिमा मैंने केवल मांगा की उसके समान Our Heavenly Father, while the church is humming this song to be like Jesus, this woman this morning has stepped out like Ruth Inabel coming like Ruth of old हमारे सुर्गे पिता जबकी कलीसिया इस गाने को गुन गुना रही है कि येशु के समान इस महिमा ने रूत के समान अपने कदम को बाहर निकाला Inabel पुरानी रूत के समान आ रही है कोई बात नहीं कि क्या दाम है वो इसका भुक्तान करने आ रही है कोई मतलब नहीं कि क्या उस पर कैसे हसा जाएगा उपहास उड़ाए जाएगा वो अब इस थान को ले रही है यहां खड़ी हुई अपने पापों को मान रही है गुटने टेके उए उस इस थान को चीन रही है जहां कटाई का महान प्रभु कुरूस पर लेटा था और वो वहां उसके आत्मा को पाले उसका अनुग्र है जो उससे बोला जैसे ही शब्द निकला जैसे ही की बुड़ी नियुमी ने निर्देश दिया था उसने सही वाले पर प्राहर किया सही स्थान पर और अब वो विश्वासी का स्थान लेने जा रही है प्रूस पर घुटने टेकते हुए जहां वो अपने पापों को मानती है जीवन की सारी पुरानी बाते एक और रख देती है और मसी येशु में नई स्रिष्टी हो जाती है पिता इस प्राते हम प्रातना करते हैं इस भवन में बहुत से अलग किये गए वेकती प्रतेक पुरुष इस्त्री लड़का ये लड़की जो आपको नहीं जानता प्रभू ये वचन उनके कानों पर से निकलना जाए हम नहीं जानते कि हम किस घड़ी नियाए में आ जाते हैं ये आज भी हो सकता है कि हम में से बहुतों को आना है हो सकता है कि हमारे घर पहुँचने से पहले कोई दुरुगटना घटित हो जाए हो सकता है हिर्दे का दौरा हम पर अप्रहार करे हम नहीं जानते ओ परमेश्वर जबकि आत्मा यहां पर है तो हम इस घड़ी में तैयार हो जाएं जबकि हमारे पास गवाई है कि वो यहां पर है जबकि सुर्क का परमेश्वर अपने अनंत अनुगरे में यहां हमें भीता लेने के लिए है प्रभू अपने अनुगरे में इसे दे औरों को भी इस पराते वेदी पर भेजें और मसी को अपना बचाने वाला सुकार करें जैसे यह महिला यहां पर कर रही है प्रभू इसे प्रदान करें इस पर अनुगरे कारी हो यह जानते हुए कि इसके लोग इसका भाई यहां मेरे साथ मंच पर बैठा हुआ है इसकी बेहन वुड वहां पीछे बैठी है माता और पिता यहां पर बैठे हुए है प्रभू परमिश्वर मैं अनुगरे के लिए प्रातना करता हूँ प्रभू से ग्रहन करें आप जानते हैं मेरे हिर्दे में क्या अर्थ है मैं बिंती करता हुए कि आपका बहाया वह लहू अनुगरे में इस घड़ी में यहां पर आएगा इसे परदान करें प्रभू इसे ग्रहन करें जब कि हम औरों की परतिक्षा कर रहे हैं कि हो सकता है दूसरे भी आएं पिता और मसी में होते हुए परमिश्वर से मिलाए जाएं अब जब कि हम प्रतिक्षा कर रहे हैं, घूम रहे हैं, हम फिर से गाना गाने जा रहे हैं, मुझ पर चमक ओ प्रभू, मुझ पर चमक प्रकाश के स्थम्ब से मुझ पर उजी आला चमके All right Shine on me Will there be another come up? Lord, shine on me Let the light brown the light up Shine on me Shine on me Lord shine on me Let your life run to life Shine on me What will it make me? ठीक है जी हाँ चमके क्या कोई और आएगा? मुझ पर चमके प्रकाश इस्थम से उजी आला मुझ पर चमके मुझ पर चमके प्रभू मुझ पर चमके आपका उजी आला प्रकाश इस्थम से चमके ये मुझे क्या बनाएगा? To be like Jesus To be like Jesus Our I love To be like Him All through life's journey From earth to glory I only ask To be like Him येशू के समान येशू के समान पिर्थवी पर मैं उसके समान बनना चाहता हूँ सारी जीवन यात्रा पिर्थवी से महिमा मैंने केवल मांगा कि उसके समान Father God That's truly our testimony Lord We want to be like Him Meek and lowly Humble, sweet, always forgiving Those who are mistreating Him and doing wrong We want to be that way पिता परमेश्वर ये सत्य में हमारी गवाई है प्रबू हम उसके समान होना चाहते हैं विनीत और दीन नम्र, मीठा सदा उन्हें शमा करता हूँ जो उससे दुर्विवार कर रहे हैं और गलत कर रहे हैं हम उस परकार के होना चाहते हैं इस महिला के लिए हम आपका धन्यवाद करना चाहते हैं जो इस पराता आई है हम कैसे जानते हैं कि थोड़े देर के पश्चात ये जीवन क्या हो जाएगा संभव है अपनी सारी गलतियों में से होते हुए और जीवन की बातें जैसे के हम सब ने किया उन्हें बाल के नीचे डूपते हुए देख रहे हैं इस पराता है परमेशवर में परातना करता हूँ कि ये महिला पवित्र जीवन जियेगी और अपने संबंदियों को इस अनुभव के लिए अगवाई करेगी ये यहां न रुके परंतु परतिग्या के देश में बढ़ती जाए इस थान को चिन्हित कर ले और लेड जाए वहां पवित्र आत्मा प्राप्त कर रहे हैं प्रभू इसे ग्रहन करें कोई और यहां पर है पिता उसे आना चाहिए और नहीं आया आपका आत्मा उन्हें ना छोड़े उन्हें राद दिन कोई विश्राम ना मिले जब तक वे ना आ जाएं और ये निर्ने भी ना लें निष्ठर होने के लिए नहीं प्रभू परंतु ओ परमेश्वर नहीं जान पा रहे हैं कि वे कहां चूक रहे हैं ये जानते हुए कि उस दिन क्या होगा उसे ये कहते हुए सुनना दुस्तकारियों के करने वालों मुझसे दूर हो जाओ उस पराते मैंने तुम्हें आठ पैन गली में पुकारा था और तुम नहीं आए ओ परमेश्वर उनके लिए क्या ही भयानक घड़ी होगी जब हम तौले गए तो हलके निकले पिता इसे ग्रहन करें कि ये बात किसी के जीवन में ना हो आपकी दिव्वे उपस्थिती में ये सब बचाए जाएं हम ये येशु के नाम में मांगते हैं आमीन इस प्राते हैं हम प्रभू को धन्यवाद देना चाहते हैं उसकी भलाई और किर्पा के लिए आपके धहरिये के लिए आपको धन्यवाद की मेरे साथ इतने लंबे समय प्रतिक्षा की बेहन इनवेल में बेहन वोड्स भाई चारली आपकी जो बेहन हैं वे क्या प्रातना कर रहे थे और हमने क्या प्रातना की थी बहुत समय पहले बेहन इनवेला क्या आप खड़ी होंगी एक शन के लिए ये बेहन वोड्स की यहां कलीसिया में हमारी ट्रस्टी है ये उनकी साली है जिसने येशु को इस प्रातना अपने बचाने वाला सुकार किया है और कितनी प्रातनाएं हुई परमिशर आपको आशिछ दे बेहन इनवेला मैं सोचता हूं कि मैंने आपका नाम सही लिया है क्या ये ठीक है तो मैं आपको उतसाहिफ करता हूं कि इसे कर ले और पुश्रातमा पा ले परमेशर सरवदा आपके संग रहे और वहाँ आपके बहमूले पती को आशिशित करे मैं उनसे कुछ दूनों पहले मिला यदि मैं गलती ना कर रहा हूँ तो उनका नाम स्टेंले है क्या ठीक है स्टेंले परमेशर आपको आशिश दे घर सुहावना है परन तुम्हे विश्वास करता हूँ कि ये पहले से कभी और अधिक से सुहाना हो जाएगा परमेशर सदा आप सब के संग हो और आपको अपना अनुगरे और दया दे आपके जीवन के दिनों में और प्रभू के पीछे पीछे चलें एनाबेला रूत के समान बने उसी में लगे रहें केवल आगे बढ़ते रहें कभी कभी ये कठोर होगा और मार्ग धूमिल होनेंगे परंतुसमन रखें नीचे की ओर देखें और फिर उपर आकाश की ओर देखें आप लगू लोहान पैरों के चिन पाएंगे जो वहां तक जा रहें होंगे वो मार्ग दर्शन करेगा अब ओ, ये तो दुपैर हो गई बारा बजे हैं क्या आप अब भी प्राथना पंक्ति को चाहते हैं बिली कहां किस प्रकार क्या उसने प्राथना पत्र दिये है मैं मैं कभी भी मैं विश्वास करता हूं उसने मुझे बताया कि उसने प्राथना पत्र अच्छा वो क्या था कोई मुझे बताये कि अक्षर और नमबर क्या था क्या बी बी एक से सो पचास से सो ठीक है बी नमबर एक उनके पास अब हमारे पास भीड है इसलिए हम नहीं कर सकते हम उन सब को खड़ा कर लेंगे और उन्हें यहां से निकालेंगे जबकि मैं उनके लिए प्राथना कर रहा हूँ अब कितनों ने जिन्होंने प्राथना पंक्ती कभी नहीं देखी आपके हाथ देखें मेरी सबहों में कभी नहीं थे प्राथना पंक्ती में ओ बहुत सारे अच्छा अब हम केवल लोगों के लिए प्राथना कर सकते हैं हम विचारों को जान सकते हैं या बिलकुल भी प्राथना पंक्ती ना लें केवल उन्हें भक्त मंडली में से बुलाएंगे इससे कोई मतलब नहीं पवित्रा आत्मा यहां पर है जियां शिरीमान परंतु हम प्राथना पंक्ती में खड़े हों प्राथना पत्र बी है पचास मुझे शमा करें एक किसी के पास नहीं है थीक है । प्राथना पत्र पचास ये किसी के पास है शिरीमान यहां है प्राथना पट्र 2 1 150 52 थीक है 53 53 ठीक है कम अधर से आई यहां पर यदि आप पीछे हैं तो यहां से आएं यहां पर 51, 52, 53, 54, who has 55, prayer card 55, the lady, right over here, prayer card 56, stand up on the side of the wall, over there if you will 51, 52, 53, 54, 55 किसके पास है, वो महिला, ठीक, यहां पर प्रातना पत्र 56, दीवार की ओर खड़ी हो जाएं, उधर यदि आप चाहें तो 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 57, 58, 69, 61, 62, 63, 64, 65, बस्ती, उस वाले गलियार ते घूम जाएं, वहां से, भाई, ठीक है, वहां ठीक है, उधर से घूमें, कितनों के पास प्रातना पत्र नहीं हैं, और आप चाहते हैं कि प्रभू आपको चंगा करें, अपने हाथ उठाएं, ठीक है, आपको केवल इतना करना है, कि अब विश्वास करें, केवल विश्वास, ठीक है, 57, 58, 59, 60, let them stand. 56, क्या मैंने ले लिया? 57, 58, 69, 60, इन्हें खड़ा होने दें. 61, 2, 3, 4, 5, let them stand. 66, 67, 68, 69, 70, let them stand. 61, 61, 2, 3, 4, 5, इन्हें खड़ा हो जाने दें. 66, 67, 68, 69, 70, इन्हें खड़ा हो जाने दें. मैंने इचाता कि वे सब एक बार में जमगट लगा दें. यही कारणे कि मैं नंबर पुकार रहा हूं, 70 तक. 70 to 80, stand. Come over here, on this side. 70 to 80. All right, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. All right. 70 to 80, खड़े हो जाएं. यहां इस ओर आ जाएं. 70, 80, ठीक है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ठीक है. 80 to 90, stand over here. Doc, can you help me back there too well? 80 to 90, stand over on this side. 90 to 100, stand over on this side, over here. All right. 80 to 90, वहां खड़े हो जाएं. Doc, आब वहां उनकी साहता करें, यदि आप चाहें. 80 to 90, इस ओर खड़े हो जाएं. 90 से 100, इस ओर, यहां खड़े हो जाएं. ठीक है. जबकि ये लोग पंक्ती बना रहे हैं, मैं कली सियाजे कुछ पूछना चाहता हूँ. यहां कितने लोग अपरिचित हैं, इसके पहले कभी भी मेरी सभाओं में नहीं थे. आप में से कितने? कितने जानते हैं कि कोई मनुष्य दूसरे को चंगा नहीं कर सकता, डॉक्टर भी नहीं. नहीं शुरिबान, डॉक्टर चंगा करता नहीं है, वो प्रकृती की केवल सहता करता है, परमेश्वरी चंगा करने वाला है. समझे? दॉक्टर हाथ को बैठा सकता है परंतु वो हाथ को चंगा नहीं कर सकता है दॉक्टर अपेंडिस को हटा सकता है परंतु जहां से कटा है उस इस्थान को चंगा नहीं कर सकता डॉक्टर दात को निकाल सकता है पर अंतु बेहते हुए लहु को रोक नहीं सकता या उसे चंगा करता परमेशर को ये करना था ठीक है कितने ये जानते हैं कि जब येश्वी यहां पिर्थवी पर था कितने जानते हैं जब वो यहां पिर्थवी पर था क्या कैसे उसकी सेवकाई किस प्रकार की थी जब वो यहाँ पर था उसे जो पिता ने दिखाया वही उसने किया क्या ये ठीक बात है कितने जानते हैं संत यहुना पांच उन्निस उसने का मैं तुम से सच-स कहता हूं कि पुत्र स्वेम से कुछ नहीं कर सकता परंतु वही जो पिता को करते हुए देखता है क्या ये ठीक बात है उसी प्रकार से पुत्र करता है अब तो क्या येशु मसी कल आज और सरवदा एकसा है क्या आप इस बात को अपने पूरे हिर्दे से विश्वास करते हैं वो कल आज और सरवदा एकसा है क्या आ विश्वास करते हैं कि येशु कल आज और सरवदा जिसका अर्थ है कि वो वास्तों में एक्सा है ठीक है वो कैसे एक्सा है हर सिर्दानत में एक ठीक है वो एक्सापरमिशर वो ही चंगा करता वो ही बचाने वाला वो एक्सा है वो ही एकसी मनुश्थिती सब एक्सा क्या ठीक बात है एक्सा terrain if he was the same and is the same he'll do and act the same is that right ठीक है, तब यदि वो एक था और एक सा है, तो वो एक सा ही कारे और वेवार करेगा, क्या ठीक बात है? अब कितने ये जानते हैं कि ये सत्य है? मैं कि वहले एक शण यहां लेने जा रहा हूं, मैं प्रतिक्षा कर रहा हूं, ये मेरी ओने ही देखता, जैसे कि ये पचास लोग यहां पर खड़े हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, तस, ग्यार, बारा, तेरह, चौदा, नहीं, उनमें से कुछ संबत जल्दी घर चले जाएंगे, मैंने देखा कि कुछ लोग वहां पीछे छुटे हुए हैं, ठीक है, केवली ये छोटी सी कम लंबी पंक्ती, कितने इसे लेना पसंद करते हैं, इस पंक्ती में मेरे से कितने अपरचित हैं, अपने हाथ उठाएं, जो जानते हैं कि मैं उनके कितने में कुछ नहीं जानता, उठाएं, ओ, आपका हाथ, कितने बहार अपरचित, जानते हैं कि मैं आपके विशे में कुछ नहीं जानता, अपने हाथ उठाएं, कि आप बीमार हैं, ठीक हैं, कितने चाहते हैं कि पंक्ती में विचारों का परखना देखें, इसलिए हम जल्दी जल्दी कर सकते हैं, और पूरा करें, क्या पसंद करेंगे? अब इससे कोई मतलब नहीं, मैं केवल उनके लिए प्रास नहीं कर सकता हूं, उन्हें पंक्ती मिला सकता हूं, यवे बैठ सकते हैं, किवल जाकर और बैठ जाएं, कोई अंतर नहीं पड़ता, पवितरा आत्मा इससे जा सकता है, ठीक वैसे ही, कि आप इसका विश्वास कर हैं एक मिनिट अमें आप से कुछ पूछना चाहता हूं I may be on the wrong mic here uh both all right both hooked up all right this also yeah all right हो सकता है मैं यहां गलत माइक पर दोनों ठीक हैं दोनों लगे हैं ठीक है ये भी ठीक है now let's get quiet for a moment I'm gonna look down this line see if I know anybody I know that fellow standing right there and I know Earl Earl I know you Earl Colvin अब एक शण के लिए थोड़ा शांत हो जाए मैं स्पंक्ती में देखने जा रहा हूं देखिए यदी में किसी को जानता हूं मैं जानता हूं वो वेक्ति मां खड़ा है अब मैं अर्ल को जानता हूं अर्ल मैं आपको जानता हूं अर्ल कोल्विन ओ हाँ हाँ वो वेक्ति यहां पर है क्या यही वो वेक्ति है जिसके साथ हमने शिकार किया था वहां कोलरेडों में ओ निश्चेही मैं विश्वास करता हूं अर्ल ने मुझे बताया था कि आप बहुत बीमार हैं और आप आ गए हैं अब यदि आप अधिक समय तक खड़े नहीं रहे सकते हैं तो कोई उन्हें वहां कुरसी दे दे या उनमें से कोई या कोई खड़ा होकर उसके पास उसे इस्थान दे दे या अच्छा होगा क्योंकि ये विक्ती बहुत ही बीमार है लगभग सौ पॉंड या अधिक वजन गवाँ चुका है और वो बहुत बीमार है अब उसे वहां बैट जाने दे धन्यवाद वहां वो भाई अब मुझे नीचे देखने दे अब अर्ल उनके साथ खड़ा था अब ये वेक्ती महां पीछे खड़ा है मेरी और देख रहा है ये लॉग रेंग केंटिकी के आस पास से है मैं उसका नाम नहीं जानता परंतु मैं मैं आपको जानता हूँ ये भाई और बहन किड़ वहां पर हैं मैं उन्हें जानता हूँ और ये महिला ठीक क्या वो बहन रूख है यहां इस महिला के साथ सेल्सपर्ग में मैं विश्वास करता हूँ यह थीक बात है ठीक है जो इस अगल हम आओ पर प्रशिवास करता है रहां दूख है यहां यहां मेरा चा मितर बस्टी रोजर्स वहां मिल टाउन से और वहां पंग्ती में मैं समझता हूँ कि वे बाकी मेरे लिए अपरिचित है अब यह परमिश्वर के सनमुख है जहां तक मैं जानता हूँ वे मेर अब मुझे शुरोता मंडली में देखने दें अब आप जो मेरे लिया अपरिचित हैं जो बीमार हैं अपने हाथ उठाएं और आप जानते हैं कि आपके हिर्दे पर निवेदेन हैं आप जहां भी हैं अपने हाथ उठाएं जो जानते हैं मैं ठीक है अचा ठीक है ये बस सामान ने है लग लग सबी जगा है अब ये आपको ठेसना पहुंचाए थोड़ी से प्रतिक्षा करें थोड़ा सा या अधिक देल मैं आप से एक गंभीर प्रश्न करना चाहता हूं अच्छा हो कि मैं यहां पीसे आजाओं ताकि आप मुझे सुन सकें मैं आप से कुछ पूछना चाहता हूं अब ये संदेश जो मैंने आप लोगों को परचार रहा हूं क्या विश्वास करते हैं कि ये सत्य हैं निश्चे थे यदि ये ऐसा नहीं होता तो आप लोग यहां नहीं आते हैं अब क्या परमेशन मुझे इस प्रकार का कुछ देता है बिना किसी धारना के में क्या कर रहा हूं निश्चे ही वो नहीं करता निश्चे ही वो नहीं देता now, if He has done that now, I'm claiming that Jesus Christ has not changed His death did not change Him, He glorified Him and He raised up on the third day and ascended on high and He sent back the Holy Spirit which was God is the Holy Spirit that was upon Him do you all believe that? and Jesus, when He is here on earth, He said the works that I do, shall you do also a little while and the world won't see Me no more अब यदी उसने ये कर दिया है, अब मैं ये दावा कर रहा हूं कि येशु मसी बदला नहीं है, उसकी मिर्तियों ने उसे बदला नहीं है, उसने उसे महिमा मे किया, और वो तीसरे दिन जीवित हो उठा और उंचे पर चड़ गया, और उसने पवित्र आत्मा को वापस भेज जो परमेश्वर था, वही पवित्र आत्मा जो उस पर था, क्या आप सब इसका विश्वास करते हैं? और ये शुच जब वो यहां पिर्थी पर था, उसने कहा, जो कारे मैं करता हूं, तुम भी करोगे, थोड़ी देर के बाद संसार मुझे और ना देखेगा, ये संसार का चलन, आप जानते हैं, अब विश्वासी कलिशिया और वे सब, वे मुझे और ना देखेंगे, ये ये शाल सी मी, ये, तो अभी तुम मुझे देखोगे, तुम जो कलिशिया हो, विश्वासी, क्योंकि मैं, मैं व्यक्तिकत सरवनाम, मैं तुमारे साथ होंगा, तुमारे अंदर होंगा, संसार के अंत तक, और यूनानी में नस्थ होने तक, जिसका अर्थ है संसार के अंत तक, संसार के अंत तक तुमारे संग होंगा, और जो कारे मैं करता हूँ, तुम भी करोगे, क्या ये सब्दे है? अब हमारे यहां Baptist, Methodist, Protestant, Protestant और Catholic और यहां तक की यहूदी यहां इस पराते बैठे हुए हैं और यहां Church of God, Nazrin, Piligram of Holiness, Yehovah Witness और सारी विबिन नामधारी ने प्रत्र निधित्व किया है मैं चारो और उन्हें देख रहा हूं, उनकी और देखता हूं Methodist, Lutheran, Pentecostal, all different kinds As I look around and see the people that I know And they're all visitors from out of town The Branham Tabernacle is a little bitty thing here in the city But it makes up from the world Methodist, Lutheran, Pentecostal, सारे विबिन प्रकार के जैसे मैं चारो और देखता हूं, उन लोगों को देखता हूं जिनने मैं जानता हूं और वे सब नगर के बाहर से यहां पर आए है Branham अरादनाले में अपने में छोटी सी चीज है यहां इस नगर में परन्तु यह समसंसार से बना है अब हम जरा इसे लें और ध्यान पूर वक्त सोचें सोचें अध्यान करें आदर युक्त होकर और इस प्रशन को पूछें तब यदि वो मृत नहीं है तो उसका विचार भाव आपको और बीमारों की और आज भी वैसा ही होगा जैसे बीते कल में था तो उसने बीते कल अपना विचार भाव कैसा बनाया था यह यदि आप विश्वास करें तो मैं कर सकता हूँ क्या यह ठीक बात है यदि आप विश्वास करें वेक्ती ने का प्रभू मुझ पर दया कर मेरा पुत्र प्रेट से बुरी तरह ग्रस्त है मैं तेरे चेलों के पास लाया था और चिला और शोर मचा रहते और सब कुछ उसने का मैं कर सकता हूं यदि तू विश्वास करे मैं कर सकता हूं अब ध्यान दें येशु ने कैसे किया कल वो क्या था उसने कैसे सेवकाई की अब ये अपरिचित लोगों के लिए है जिन से मैं बात कर रहा हूं आईए देखें वो कल क्या था मुझे केवल तीन मिनिट लेने दें हम थोड़े स्थानों पर इसका उल्ले करेंगे जेव उसकी सेवकाई आरम होई एक मनश्य इंद्रियास नाम का मच्वारा था मत परिवर्तत हुआ उस पर विश्वास किया और जाकर अपने भाई को बुला कर लाया शमाउन नाम था क्या आपको याद है? वो उसे येश्व के पास लाया वो अनपड मच्वारा था अपने हस्ताशर भी नहीं कर सकता था और वो येश्व के सामने आया और येश्व ने उसे देखा और कहा तेरा नाम शमाउन है तु योना का पुत्र है कितने जानते हैं कि ये पावितर लेख है वे जान गए कि ये मसी था क्योंकि वो परमेश्वर की प्रतिग्या किया हुआ है मुसा ने इसकी प्रतिग्या की जब मसी आता है तो वो एक भवश्य दखता होगा क्या ये ठीक है? भवश्य दखता मसी और उसने देखा और उसने कहा तेरा नाम शमाउन है और कहा तेरे पिता का नाम योना था और वो जान गया कि ये मसी है वो इस तरी कुएं पर ये दूसरे देश के लोग हैं अब केवल यहुदियों और सामरियों ने उसे स्विकार किया था अन्य जाती है हम अभी तक नहीं आए थे रूथ का जुंड अब वो इस तरही कुएं पर जो की सामरिय थी वो पानी लेने आई थी येचि ने कहा मुझे पानी पिला वो क्या करेगा उससे बाते कहीं जैसे कि मैं वहां किसी करना चाहूंगा वहां श्रूता गड़ों में से कहा मुझे पानी पिला 밤 भी नहीं मिले थे और उसने कहा क्यूं ये रीती नहीं है हमें अलगाओ है जैसा कि दक्षिन में हमारे काले मित्रों के साथ होता था और आदी आदी परन्तु अब और नहीं है परमिश्र का धन्यवाद हो इसके लिए उसलिए उसने कहा कहा ये तेरे लिए मुझसे कहना ये रिवाज नहीं है एक ऐसी सामरी उसने वहां कहा परन्तु इसलिए तु जानती है कि तुसे कौन बात कर रहा है तो तु मुझसे पानी मांगती इससे वो सुन्दरस्ती रुख गई और उसने देखकर कहा क्यों तेरे पाद जन निकालने के लिए कुछ भी नहीं है और कुआ गहरा है उसने कहा जो पानी मैं देता हूँ वो अनंत जीवन है और अन्त में उसने पाया कि उसकी परिशानी क्या थी कितने जानते हैं अपरेशित कितने जानते हैं कि उसकी क्या परिशानी थी उसके पास पाँच पती थे इसलिए उसने उसे क्या कहा उसने कहा जाकर अपने पती को यहां बुला कर ला उसने उसकी ओर देखा उसने कहा मेरे पास कोई पती नहीं है उसने कहा तुने ठीक कहा तेरे पांच थे और जिसके साथ तू रह रही है वो तेरा पती नहीं है उसने का शरीमान मुझे परतीत होता है कि तु भवशदखता है अब हम जानते हैं कि मसी आता है जो कि येशु है जब मसी आता है वो हमें सारी बाते बताएगा क्योंकि हम जानते हैं कि वो भवशदखता होगा हम जानते हैं जब मसी आता है तो वो ये करेगा परंदू तू कौन है उसने कहा मैं वही हूँ और इस पर वो नगर को भाग गई और कहा आओ देखो एक मनुष्य उसने जो मैंने किया बताया क्या ये ही तो मसी नहीं ये दे कल मसी का ये चिन था और आज वो वैसा ही है आज भी वो ही बात है अब आप जो लोग परिचित हैं इसका विश्वास करते हैं अब ये जो पंक्ती में हैं उनके लिए है अब वे जो बहार हैं किवल एक पवित्र लेक ताकि आपके पास इस्थिर होने के लिए कुछ हो आप में से कितने ये विश्वास करते हैं कि अब वो महाय जख है जो हमारी निर्मल भावनाउं से छुआ जा सकता है हम सब ये उसकी परिशानी है इससे आपको प्रोस्टेट हो गया है ये ठीक बात है रातरी को उठते हैं और आदी आदी आप ओईयो से हैं और आप भाई सुल्वान की कलीशिया से हैं वहाँ जाते हैं मैं देख रहा हूँ कि भाई सुल्वान पास में खड़े हैं आप बालकों के साथ आते हैं जिन के लिए आपने किया ये ठीक बात है ठीक है इस समय आपको कुछ भिन सा अनुबा हो रहा है इसने आपको छोड़ दिया अब आप घर जा सकते हैं आपके विश्वास ने आपको चंगा किया है परमिश्वर आपको आशिज दे पर अब तु जहां तक आपको जानता हूँ सुर्क का परमिश्वर जानता है कि मैं आपके विश्वर में कुछ नहीं जानता मैं नहीं जानता कि आपके साथ क्या गरबड है आपके वल एक विखती हैं जो यहां पर खड़ा है और आपके पास प्रासना पत्र है जिसके उपर एक नंबर पड़ा है आपके वल लड़के ने आपको प्रासना पत्र दिया है और आपको प्रासना पंक्ती में बुलाया है अब देखें कि ये कैसे खुल रहा है, देखे, एक बार ये कठिन था, एक बार इसने मेरे लिए बहुत किया, बजाया, सारे समय, मैं पराते प्रचार कर रहा था, कुछ बाहर जा रहा था, कुछ बाहर जा रहा था नवीवक वास्तम में आप यहाँ अपने लिए नहीं है आप किसी और के लिए है और वो एक बालक है वो बालक यहाँ नहीं है यह एक मैदानी देश के अनसास में है मिर्गी के समान दोरे पड़ते हैं मिर्गी यह क्या है बालक के उपर अंदकार की छाया है आपका संबंध है या आप पीडित है क्या आपकी सारी बेहनों का विवा हो गया या कुछ इस प्रकार का यह ठीक बात है क्या विश्वास करते हैं तो फिर अब आपको और दोरे नहीं पड़ेंगे यदि आप अपने संपून हिर्दे से विश्वास करते हैं जैसे कि आपने विश्वास किया वेसे ही बालक के संग हो उस मौसी के लिए प्राथना कर रहे हैं जिसको कैंसर है कि आप अपने हिर्दे की गहराय में ये विश्वास करते हैं कि आप हाँ जी हाँ मैं आपको नहीं जानता मैंने आपको अपने जीवन में कभी नहीं देखा परन्तु जब आपने मुझे उस व्यक्ति को कुछ बताते हुए सुना कि वो एक संबंदी के विश्वे में सोच रहा था तो आपके पास आया अब आप अपने संपूर्ण हिर्दे से विश्वास करते हैं अब उसने क्या चुआ मैं चाहता हूँ कि आप लग मुझे बताएं कि इस तरी ने क्या चुआ अब चाहिए दो या ये कितने हैं हमने पहले ही तीन लिए दो ठीक है ठीक है इस महिले पर मिर्ट्यू की चाया है उस पर काली चाया है जो कि उसको कैंसर है ये ठीक है डाक्टर ने आपको बताया है कि ये गिल्टी का कैंसर है ये ठीक है आप अपना हाथ उठाएं आप यहां दूर से हैं आईवा आप विश्वास करती हैं आपके पास या तो पुत्र है ये पोता है और ये उसकी आँख में कुछ गबड है आप उसके लिए प्रात्रा कर रही है आप विश्वास करती हैं कि पर्मेशर मुझे बता सकता है कि आप कौन है शिरी मती मिकी तो फिर आप घर वापस जाएं और चंगी हो जाएं ये शुमसी करता है वो जियोती जो आप उस चित्र में देख रहे हैं वो महिला जो पीछे बैठी है उस पर है मेरे भश्चे दक्ता होने का विश्वास करती है बहन आप अपने पती के लिए जो मिर्तु की स्थिती में है प्रात्रा कर रही है वेटरंस अस्पताल में ये यहोवा यू कहता है अपने पूरे हिर्दे से विश्वास करें अब वो चंगा हो जाएगा उसने क्या छुआ वहां बहार अब विश्वास करते रहें समझे एक कार दुरुगट ना में आप उत्तर से यहां पर आए हैं आप बैट फोर्ड इंडियाना से हैं ये सही है क्या सकते हैं तो फिर विश्वास करें कि आपकी गर्दन ठीक हो जाएगी जैसा आप विश्वास करेंगी वेसे ये आपके साथ होगा घर वापे जाएं परमेश्वार को महिमा दें ओ परमेश्वार ये युवा पुरुष विश्वास की अच्छी लड़ाई लगा रहा है यहवा येरे की उपस्तिती में रबु ही दिया गया बलिदान है वो ही सामर्थ जिसने येश्व को कबर में से जिला उठाया उसे चुए इस शन उसके हिर्दे की इच्छा उसे दें येश्व मसीख के नाम में आमीन पर येश्व अपनी बेहन पर मैं अपना हाथ रखता हूं येश्व मसीख के नाम में ये आँखे चंगी हो जाएं होने पाए उसका रोग उसके शरीर से दूर हो जाए येश्व मसीख के नाम में आमीन हमारे सुर्गे पिता ये मेरी छोटी बेहन किड है मैं प्रात्रा करता हूँ सामर्थ जो की इसे इसकी बुड़ी आयू शक्ति दे जैसे आपने नियोमी को दी प्रबू होने पाए कि वो अब भी आपकी महिमा के लिए प्रयोग हो पिता इसे प्रदान करें येश्व मसीख के नाम के दौरा और भाई किड़ को प्रभू मिर्तु ने उस पर प्रहार किया परंतु जीवन उसे वापिस ले आया परमिश्वर में प्रात्रा करता हूँ कि आप उसे मजबूत रखेंगे उसने अपना निर्धार समय पार कर लिया है परंतु तु परमिश्वर है और आप ये अपनी महिमा के लिए करते हैं जैसे कि आपने मुझ से अस्पताल में पृतिग्या की है अब उसे गभाई देने के लिए सामर्थ दें होने पाए कि इसकी गभाई ओहियो प्रांत में धूम मचा दे समध संसार में वो येशु मुझे चंगा करता है मैं उसे उसके वचन पर लूगा